Hello students, a very very good afternoon to everyone. नमस्कार नमस्कार, गुड आफ्टरनून एवरीवन। कैसे हैं सही बच्चे? और मुझे कंफर्म कर देंगे is audio video absolutely fine. Good afternoon everyone, good afternoon. फटाफट से मुझे कंफर्म कर देंगे क्या ऑडियो वीडियो बिल्कुल सही है कि नहीं है। यस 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 मेरे प्यारे बच्चों, हाँ जी, good afternoon everyone, good afternoon. अरे यार थोड़ा सा तो जोश अपना दिखाइए, थोड़ा सा तो जोश अपना दिखाइए। Good afternoon, good afternoon. So yes sir, good afternoon. तो सही बच्चे हमारे पास बोल रहे हैं यहाँ पे समीर, मयूर, करणदीप, सुबोही, चिराग, जिगर, Archana, Snigdha, yes, Ankit, Mayur, yes sir, good afternoon बेटा, गुड आफ्टरनून एवरीवन। हाँ जी, आ, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। हमारे पास में सारे बच्चे यहाँ पर एक एक करके जुड़ते जा रहे हैं। यस सर, बहुत ही बढ़िया हमारा जोश, और हम अपनी तैयारी जो है पढ़ाई लिखाई बहुत ही अच्छे से कर रहे हैं। आ, नई बैच का बेटा मैंने अपने टेलीग्राम में बता दिया था कि वो बच्चे जितने मैंने यहाँ पे कराए थे वो यहाँ पे हो गए थे, बाकी वो पिछली बार का जो स्टडी मटेरियल बैच था वो उससे कर रहे हैं। गुड आफ्टरनून बेटा, good afternoon once again everyone. सही बच्चे फटाफट से हमारे साथ जुड़ जाएंगे। और हमारे पास जो है आ, यहाँ पर मैं बच्चे जो हमारे साथ जुड़ते जा रहे हैं, मैं उन सभी बच्चों का आज के सेशन में स्वागत करता हूँ। हमारे पास बेटा जो ये सीरीज चल रही है आप बच्चों के साथ में, ये बेटा हमारे साथ में चल रही है which is with respect to जो कि हमारे पास में AS Batch. मैं आप लोगों के साथ में यहाँ पर मैं आ, सारे के सारे जो accounting standards है आ, उनको अपने पास आप लोगों को करवाने वाला हूँ properly end to end, which covers your study material आप लोगों के पास में, एंड साथ के साथ में आप लोगों का पास्ट ईयर क्वेश्चंस, एंड साथ के साथ में आप लोगों का जो है अगर मैं आप लोगों के साथ में बात करूं आरटीपी क्वेश्चंस, तो वो सारी चीजें आप लोगों के नोट्स में यहाँ पे कवर होगी। सो कोई घबराने की आप लोगों को जरूरत नहीं रहेगी। मैं आप लोगों का दोस्त सरोज ये Nitin Goel आज के सेशन में आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूं। Unacademy पे educator हूं for CA inter accounts as well as advance accounts बेटा। एंड uh, यहाँ पर मैं जैसे मैंने बोला आप लोगों को, हमारा जो बैच शुरू है बेटा वो AS Batch है। एंड मैं हमेशा अपने पास में यही चीज बोलता हूं आप लोगों को कि आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सीए की पढ़ाई के अंदर में। अब हमारे पास लास्ट के ऑलमोस्ट 45 डेज बचे हैं कि हम अपना बेस्ट अपना लगा दें, कि हम अपने पास जितना मैक्सिमम टाइम है अपने पास पढ़ाई पे लगाए, चीजें अपने पास रिवाइज करते चले और अच्छे से करें, कोशिश करें कम से कम चीजें हम अपने पास सिलेबस के अंदर में छोड़ के जाएं, और हमारे पास में जैसे मैंने बोला जितना भी हम अपना बेस्ट दे सकते हैं उतना बेस्ट लगा दे अपने पास में, ठीक है ना। एंड uh, साथ के साथ में जो ये accounting standard की सीरीज है, इसके लिए ये सारे के सारे जो मैं यहाँ पे नोट्स आप लोगों को दिखा रहा हूँ वो सारे के सारे नोट्स वगैरह जितने बच्चे यहाँ पर मैं मेरे से रामबान जो फास्ट ट्रैक प्लस पे चल रहा है बैच, वहां पे जो मैंने चैप्टर्स कराए हैं उनके वहीं के नोट्स के फोल्डर में मैंने डाल दिए हैं। और जितने बच्चे यहाँ पर मैं जो मेरे साथ यूट्यूब पे एज अ फ्री सेशन जो यहाँ पर मैं देखने आए हैं उन बच्चों के लिए बेटा मैंने अपनी तरफ से जो है आप लोग को बेटा मेरा टेलीग्राम का जो चैनल और ग्रुप है उसे ज्वाइन करना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के उसका लिंक दे रखा है, डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे रखा है, जहां पर मैं आप लोगों को करना क्या है, वहां से आप लिंक से अपने पास पहुंचते हैं मेरे टेलीग्राम तक। उस टेलीग्राम के चैनल की जो डिस्क्रिप्शन है, टेलीग्राम के चैनल की डिस्क्रिप्शन है, वहां पे एक लिंक को क्लिक करते हैं और वहां से पहुंचते ट्रैकर तक आप लोग, और उस ट्रैकर में आप लोगों के पास बेटा आ, मिल जाएंगे आप लोगों के पास में जो है सारे नोट्स वगैरह एवरीथिंग। मैंने कल के सेशन में भी आप लोगों को दिखाया था। मिनी बेटा बिल्कुल कर सकते हैं आप, बिल्कुल कर सकते हैं बेटा। ये ट्रैकर का आप लोगों के पास में जो एक तरीके से जो आप लोगों को लिंक है जिससे आप लोगों को मिल जाएगा, नोट्स वगैरह आपके मान के चले थोड़े दिन में सारे के सारे ही अपलोड हो जाएंगे। एंड इसी में बेटा आप लोगों के पास जैसे अलग अलग टैब्स बनी हुई है, fast track batch account, fast track batch advance account और AS Batch जैसे अकाउंट्स है। तो ये जो AS Batch accounts है बेटा, यहीं पर मैं आप लोगों को वो मैं सेशंस के लिंक डालता जाऊंगा, जो जो से सेशन होते जाएंगे, और इसी के आपके पास नोट्स के लिंक में आपके पास जो मैं आपको स्टैंडर्ड करा रहा हूं उसके नोट्स के लिंक मिल जाएंगे, और हैंड रिटन नोट्स भी आप लोगों के पास में उसी में आपके कवर है, जो वो स्टैंडर्ड है उसी में आपके कवर है, इन वाले बच्चों के लिए उसी में मैंने डाला हुआ है। सो आपको किसी प्रकार से कोई भी दिक्कत नहीं आएगी किसी भी प्रकार की, ठीक है ना। चलिए अब हम अपने पास बेटा यहाँ पर मैं आइए बेटा अब आज के सेशन को हम शुरू करते हैं। सो, क्या सभी बच्चे तैयार है हमारे पास पढ़ने के लिए? मुझे फटाफट से बता देंगे। Is everyone ready to study? क्या सभी बच्चे तैयार है हमारे पास में पढ़ने के लिए? मुझे फटाफट से show your energy. Yes sir, हम बिल्कुल तैयार है पढ़ने के लिए। हाँ जी। आ, सो बेटा यहाँ पर मैं हमारा जो स्टैंडर्ड हम लोगों ने कल चालू किया था, जिसे हम कोशिश करेंगे कि आज हमारा वो स्टैंडर्ड हम खत्म कर दे, वो स्टैंडर्ड है बेटा AS number 12। That standard is your accounting for government grant. ये स्टैंडर्ड हमें ये बताता है कि जो गवर्नमेंट के ग्रांट आप लोगों को मिलती है उसकी कैसे accounting ट्रीटमेंट करी जाती है। उसकी accounting ट्रीटमेंट बेटा इस चीज पर निर्भर करती है कि वो ग्रांट जो आप लोगों को मिल रही है वो कौन से प्रकार की ग्रांट है। अब हमने जो अपने पास कल का पूरा सेशन लगाया था बेटा, हमने जो पूरा सेशन कल का लगाया था वो इसी चीज पे हमने अपने पास में लगाते रहा था कि भाई जो ग्रांट है आपके पास में वो रिलेटेड टू अगर स्पेसिफिक फिक्स एसेट है, जो ग्रांट आपके रिलेटेड टू किसको लेकर बेटा, स्पेसिफिक फिक्स एसेट को लेकर है। एंड जब हमने grant related to specific fix asset अपने पास बेटा पढ़ा था तो वहां पर मैं बेटा मैंने आप लोगों को यह बताया था कि वहां पर करने के होते हैं बेटा दो तरीके। कितने तरीके होते हैं? दो तरीके होते हैं, दो मेथड दिए गए हैं। मेथड नंबर जो वन होता है बेटा वो आप लोगों को क्या सिखाता है, वो ये कहता है बेटा कि आप क्या करिए, जो आपने मशीन खरीदी, लैंड खरीदी, जो भी है, आपको अगर ग्रांट मिली है, आप क्या कर दीजिए अपने पास में, अपने पास में आप उस ग्रांट को सीधा ही डिडक्ट कर दीजिए from the gross value of the asset. आप सीधा जो पैसा मिला एसेट की कॉस्ट में से ही क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, एसेट की कॉस्ट में से माइनस कर देंगे, ताकि जो एसेट अब किताबों में दिखेगा वो नेट ऑफ ग्रांट दिखेगा, क्योंकि आपने जितने रुपए किसी को दिए थे एसेट खरीदने के लिए उसमें से कुछ पैसे तो आपको गवर्नमेंट ने ही दे दिए, तो अल्टीमेटली आपकी एसेट की कॉस्ट कम हो गई, अल्टीमेटली आपके एसेट की कॉस्ट कम हो जाती है। जो मेथड नंबर टू है बेटा, मेथड नंबर टू है वो इस चीज पर निर्भर करता है कि आपका एसेट डेप्रिशिएबल है कि नॉन डेप्रिशिएबल है। कहता है अगर डेप्रिशिएबल एसेट है ना तो आपने पता है क्या करना है, आपने अपने पास में जो ग्रांट है उसे एक अकाउंट में भेज देना है, जो पैसा मिला डेफर्ड Government Grant, वो एक तरीके की डेफर्ड इनकम है, वो एक तरीके की डेफर्ड इनकम है जिसे आप ओवर द पीरियड बांट देंगे in the ratio of depreciation. मतलब आप क्या करते हैं, पहले मेथड में तो पहले ही नेट वैल्यू आपकी जा रही है, हमने कल पूरा समझा था, मैं रिवाइज करा रहा हूं सिर्फ। हमने अपने पास में क्या बोला, पहले मेथड में तो नेट करने के बाद ही डेप्रिसिएशन निकल रही है, तो डेप्रिसिएशन नेट ही हो रही है। इसमें क्या कर रहे हो, डेप्रिसिएशन अलग से जा रही है, डेप्रिसिएशन अलग से ग्रॉस पे ही जा रही है, और जिस रेशियो में डेप्रिसिएशन जा रही है उसी रेशियो में आपके पास वो डेफर्ड Government Grant पीएल में जाते जाएगा, ठीक है ना, वो पीएल में आपके पास जाते जाएगा, वो धीरे धीरे करके वो भी खत्म हो जाएगा। पर अगर नॉन डेप्रिशिएबल एसेट होता है तो उस केस में अमाउंट कहां जाएगा सर, उस केस में अमाउंट जाता है कैपिटल रिजर्व में। अगर नॉन डेप्रिशिएबल है तो उस केस में कहां जाएगा सर, कैपिटल रिजर्व में हमारे पास जाएगा। सो ये आपके पास होता है नॉन डेप्रिशिएबल का, क्योंकि लैंड के लिए अगर मिली, अब उसे ओवर द पीरियड थोड़ी ना राइट ऑफ कर रहे, पहले मेथड में तो लैंड कम पे दिखा दी, आप उसे अब कहां दिखाएंगे, कैपिटल रिजर्व में, कैपिटल रिजर्व में। फिर हमने बोला था बेटा कई बार ऐसा होता है कि अगर आप कंडीशंस को पूरा नहीं करते हैं, अगर आप गवर्नमेंट की जो कंडीशन है उसे पूरा नहीं करते हो, तो उस केस में आपके ग्रांट के पैसे को क्या करना पड़ता है, हमें वापस करना पड़ता है, we have to refund the grant. और वो अपने आप में एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम है जिसके लिए ग्रुप टू में एक एएस करा जाता है, एएस नंबर फाइव। तो ये एक अपने आप में बहुत rarest of the rare case में एक चीज होती है, तो जिसकी वजह से ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम बनती है और उसको स्पेशली डिस्क्लोज किया जाता है, ठीक है ना। नाउ अगर हमारा जो केस चल रहा था वो related to again specific fix asset ही चल रहा था, अगर जो ग्रांट मिली थी वो फिक्स एसेट वाली थी जिसको वापस करना पड़ रहा है, तो कहते हैं उसकी ट्रीटमेंट रिफंड के समय इस चीज पर निर्भर करेगी कि आप पहले कौन सा मेथड फॉलो कर रहे थे। अगर आप अपने पास में बेटा मेथड जो फॉलो कर रहे थे वो मेथड फॉलो कर रहे थे मेथड नंबर वन, वो मेथड फॉलो कर रहे थे मेथड नंबर वन, मतलब कि आप अपने पास में क्या कर रहे थे, आप अपने पास में उसे डिडक्शन के तौर पे शो कर रहे थे, उसे डिडक्शन के तौर पे शो कर रहे थे। तो आप ऐसा करो, आपने पहले एसेट की वैल्यू को कम किया था ना, बैंक टू फिक्स एसेट डाला था, अब सीधा एंट्री डाल दो फिक्स एसेट टू बैंक। आप अपने एसेट की वैल्यू को ही क्या कर दो, बढ़ा दीजिए। आप एसेट की वैल्यू को ही क्या कर दीजिए, बढ़ा दीजिए। आप सीधा एंट्री डाल देंगे फिक्स एसेट टू बैंक।
फिक्स एसेट की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी, बढ़ जाएगी। और अब क्योंकि फिक्स एसेट की वैल्यू चेंज हो गई तो आपकी आने वाले सालों की डेप्रिसिएशन भी अब चेंज हो जाएगी, पिछले सालों की नहीं। डेप्रिसिएशन रिवाइज बुक वैल्यू पे प्रोस्पेक्टिवली चेंज हो जाएगी आने वाले सालों के। पिछले सालों की जो बीत गया वो बीत गया, उसे भूल जाओ, जो आने वाला है उसे ठीक कर डालो। सो आपके पास प्रोवाइड कर देंगे depreciation on the revise book value prospectively. अगर हमारे पास में मेथड नंबर टू फॉलो हो रहा था तो उसमें अगर डेप्रिशिएबल एसेट था तो बेटा हमने अमाउंट कहां डाला था? सर हमने अमाउंट डाला था डेफर्ड Government Grant में। अब कहता है आप पहले उसी को यूज करो, तो पता है आप एंट्री क्या डालो, आप एंट्री डालो बेटा डेफर्ड Government Grant, जिसे आप शॉर्ट में डीजीजी कहते हैं, डेफर्ड Government Grant बेटा आपके पास में, देन ये इसमें आएगा जितना बैलेंस उसका दिख रहा है। डेफर्ड Government Grant में बेटा बैलेंस दिखा जितना उसमें बैलेंस दिख रहा है, और टू बैंक में आएगा जितना पैसा पे कर रहे हो, जितना पैसा पे कर रहे हो। तो बाकी का डिफरेंस कहां चले जाएगा? कहता है पीएनएल अकाउंट में आज ही चला जाएगा, पीएनएल अकाउंट में आज ही चला जाएगा जो बाकी का डिफरेंस आ रहा है, जो बाकी का डिफरेंस आ रहा है वो आज ही पीएनएल अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। सो ये एंट्री हमारे पास डलती है, ये एंट्री हमारे पास डलती है, क्योंकि डेफर्ड Government Grant का बैलेंस कम हो चुका होगा तो आपके पास रिफंड कर रहे तो बाकी डिफरेंस आज ही पीएनएल में चले जाएगा, ठीक है ना। अगर हमारा ये था तो first utilise the unamortised deferred credit, और एक्सेस कहां चले जाएगा? पीएल में। एक्सेस कहां चले जाएगा? पीएल में। और अगर नॉन डेप्रिशिएबल एसेट है ना बेटा, तो उस केस में क्या करो, सीधे का सीधा कैपिटल रिजर्व कम कर दो, क्योंकि लेके कहां गए थे कैपिटल रिजर्व में, तो उसी को रिड्यूस कर दो। किसको कम कर दो? कैपिटल रिजर्व को ही कम कर दीजिए, क्योंकि पहले कहां लेके गए थे कैपिटल रिजर्व में, तो उसी को आपने अब अपने पास क्या करना है, कम कर देना है। तो क्या हमने पिछले सेशन में यही सीखा था? यस सर, हमने पिछले सेशन में यही सीखा था, उसको मैंने आके आपको रिवाइज भी करा दिया। बेटा मैंने आप लोगों को क्वेश्चंस कराए थे क्लास में, यहाँ पे इनफैक्ट हमने चार क्वेश्चन किए थे, one two three and fifth question, बड़े आराम आराम से हमने क्वेश्चन किए थे। अभी हम अपने पास चल रहे और आगे बढ़ रहे बेटा। Coming to question number fourth, coming to question fourth, मैंने आप लोगों को होमवर्क में भी क्वेश्चन दिए थे, जो आगे मैंने एक सेगमेंट बना रखी है प्रैक्टिस क्वेश्चंस की, जिससे आपको और कॉन्फिडेंस मिल जाएगा पेपर वाले क्वेश्चंस और उनके आंसर दिए हुए। सो आंसर दिए हुए तो वैसे आप लोगों को दिक्कत नहीं आएगी, कोई नया कॉन्सेप्ट उसमें था ही नहीं, तो एज इट इज बिल्कुल सेम तरीके के क्वेश्चन थे। नाउ जो क्वेश्चन नंबर फोर है जरा उस पर आते हैं, हमारे दो क्वेश्चंस और बचे before we actually move to the next grant, ठीक है ना, क्योंकि इसी वाली ग्रांट से रिलेटेड हमारे मैक्सिमम क्वेश्चन पेपर में आते हैं, ठीक है। कहते हैं जी एक अप्रैल अठारह को एबीसी लिमिटेड को Government Grant मिली कितने की, थ्री हंड्रेड लैक्स की, फॉर एक्विजिशन ऑफ मशीनरी, जिसकी कॉस्ट कितनी है फिफ्टीन हंड्रेड लैक्स। सो एक ग्रांट मिली थ्री हंड्रेड लैक्स की और मशीनरी की कॉस्ट है फिफ्टीन हंड्रेड लैक्स। कहते हैं ग्रांट क्रेडिट करी to the cost of asset. बेटा ये लाइन क्लियर क्या कर रही है, ये लाइन क्लियर कर रही है मेथड नंबर वन फॉलो हो रहा है। कौन सा मेथड फॉलो हो रहा है? मेथड नंबर वन फॉलो हो रहा है, डिडक्शन वाला।
लाइफ मशीनरी की जो है ना बेटा वो पांच साल है, मतलब अल्टीमेटली जो है पांच साल उसकी लाइफ है। मशीनरी पेपर जो डेप्रिसिएशन लग रही है वो बीस परसेंट डब्ल्यू डी वी है। आ, बच्चों का बार बार ये इंतजार था इस चीज को लेके कब डब्ल्यू डी वी आएगा, कब डब्ल्यू डी वी आएगा। लो आ गया डब्ल्यू डी वी, क्योंकि स्ट्रेट लाइन स्ट्रेट लाइन चल रहा था, आ गया ना डब्ल्यू डी वी। हाँ सर डब्ल्यू डी वी आ गया। कंपनी को रिफंड करना पड़ रहा है बेटा ग्रांट को मई दो हज़ार इक्कीस में जाके due to non fulfilment of the certain conditions. कहता है कि आपको रिफंड करना पड़ रहा है अब जाके मई दो हज़ार इक्कीस में जाके, क्योंकि आपने कंडीशंस पूरी नहीं करी तीन साल के बाद जाके, तीन साल के बाद जाके। कहता है आप कैसे डील करेंगे with the refund of grant in the books of ABC limited, assuming कि अभी तक कंपनी ने कोई भी डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करी है दो हज़ार इक्कीस में, मतलब अभी तक इस साल की डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं हो। अगर ये लाइन ना लिखा होता तो भी मैं आपको बता देता क्या करना है। अभी हम पहले इस लाइन को जो लिखा हुआ है उसको लेके हम अपने पास बात करते हैं, ठीक है ना। सो हमारे पास बेटा क्या चीज हो रही है जब हम सॉल्व करेंगे तो बेटा हमने एसेट को खरीदा कब? सर हमने एसेट को खरीदा है जो उसकी कॉस्ट है ना एसेट की, मशीनरी जो हमारे पास है वो है फिफ्टीन हंड्रेड, एक अप्रैल अठारह को। फिर हमारे पास में डिडक्शन हुई किसकी, ग्रांट की थ्री हंड्रेड की। सो हमारे पास में कितनी वैल्यू बच गई सर, बारह सौ। ये वैल्यू है हमारे पास आफ्टर दी आपके पास जो है रिफंड, ये हमारे पास वैल्यू है आफ्टर दी आपके पास जो आपके पास आ रहा है after the grant, after the grant. अब अपने क्या करना है सर, डेप्रिसिएशन लगानी है बीस परसेंट पहले साल की दो हज़ार अठारह उन्नीस की। सो बीस परसेंट कितनी बनी, टू फोर्टी। सो बारह सौ में से टू फोर्टी गया तो कितना रह गया, नाइन सिक्सटी। ये वैल्यू आ गई एक अप्रैल उन्नीस की, एक साल बाद। फिर डेप्रिसिएशन आई उन्नीस बीस की, बीस परसेंट डब्ल्यू डी वी है, तो नाइन सिक्सटी का ट्वेंटी परसेंट हुआ वन नाइन्टी टू। हमें बेटा तीन साल बाद की वैल्यू चाहिए, हमें तीन साल बाद की वैल्यू चाहिए, और वैल्यू रह गई सेवन सिक्सटी एट एक अप्रैल बीस की। फिर आपके पास वैल्यू आई बीस इक्कीस की डेप्रिसिएशन आई वन फिफ्टी थ्री पॉइंट सिक्स और वैल्यू रह गई कितनी, छः सौ चौदह पॉइंट चार।
ये वैल्यू है एक अप्रैल 21 को, ये वैल्यू है बेटा एक अप्रैल 2021 को। जो वैल्यू हमारी बनती है कब, जिस दिन आपके पास बेसिकली जिस साल रिफंड होने जा रहा है उस समय की। सो, एक अप्रैल 2021 को बेटा हमारी जो वैल्यू बनती है वो बनती है 614.4 एक अप्रैल 2021 को। नाउ इस साल जाके आपकी गवर्नमेंट ग्रांट क्या हो रही है, रिफंड। सिंस आप मेथड नंबर वन फॉलो कर रहे थे तो आप क्या करेंगे, इसी की वैल्यू को बढ़ा देंगे, इसी की वैल्यू को क्या करेंगे आप, इंक्रीज कर देंगे। तो जब आपके पास ग्रांट रिफंड हुई तो आप इसी में ऐड कर देंगे रिफंड ऑफ ग्रांट, तो एसेट की वैल्यू क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। सो कितने से, 300 से पूरे का पूरा रिफंड हो रहा है। उसने कहीं अलग से नहीं बोला, तो सर अलग से नहीं बोलता तो पूरा ही रिफंड हो रहा है, ठीक है ना। सो रिवाइज बुक वैल्यू कितनी होगी, 914.4। रिवाइज बुक वैल्यू आपके पास जो है 914.4 हो गया, ठीक है ना। डब्ल्यूडीवी से है तो बेटा डब्ल्यूडीवी तो किया हमने, और क्या किया, डब्ल्यूडीवी है तो डब्ल्यूडीवी तो किया, आपके पास में मेथड वन फॉलो हो रहा है, कम करके डेप्शन लगाई, अब वैल्यू बढ़ा दी, रिफंड हुआ तो। अब हमारी डेप्रिसिएशन क्या होगी, प्रोस्पेक्टिवली निकल जाएगी फॉर 2021-22 कितनी बनी, इस साल की डेप्रिसिएशन कितनी बनेगी, 914.4 का 20%। सो हमारे पास वो डेप्रिसिएशन आ जाएगी 182.88 लैक्स। ये हमारे पास में वैल्यू ऑफ डेप्रिसिएशन आ जाएगी इस साल की। तो हमारा रिफंड का प्रिंसिपल आपने दो ही लाइनें लिखनी है ऑलवेज। अगर मेथड वन फॉलो हो रहा है तो increase the book value of the asset and provide the depreciation on the revise book value prospectively, ठीक है ना। ये बेटा हमारे पास में क्वेश्चन का आंसर तब आ रहा है जब क्वेश्चन ने बेटा हमें ये <coughs> बात लिखी थी कि उसने उसने इस साल की डेप्रिसिएशन नहीं निकाली। पर अगर मैं आपके पास में थोड़ा सा बारीकी में जाता हूं, मैं बारीकी में जा रहा हूं, अब मैं आपके पास एक अलग अप्रोच की बात करने जा रहा हूं। अगर क्वेश्चन ने ये लाइन ना लिखी होती बेटा कि हमने अभी तक इस साल की कोई डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करी, तो आपको पता है आपका आंसर एग्जैक्टली कैसे होना चाहिए था। हाँ देखो बेटा, हमारे पास एक अप्रैल 2021 की वैल्यू तो आ चुकी है 614.4। क्या आपको इसी पे डेप्रिसिएशन नहीं लगानी चाहिए जिस दिन रिफंड हुआ? आ, यस सर बिल्कुल। तो हमारे पास लॉजिकली हमारी डेप्रिसिएशन अभी आनी चाहिए 20% के हिसाब से। हाँ ये सेवा है, ये हमारी तरफ से सेवा है जो मैं बच्चों के साथ करते रहता हूं। तो 614.4 पे बीस परसेंट। अब मैं उसने बेटा मई बोला है तो लेटस मैं इसमें भी एज्यूम कर रहा हूं, इसमें भी दो ऑप्शन बन सकते हैं। हम ये मान रहे हैं रिफंड आपके पास एक मई को हो रहा है। अगर इसमें भी आप ये मानेंगे रिफंड जो हो रहा है वो इकतीस मई को हो रहा है तो वेरी हो जाएगा, तो वेरी हो जाएगा आंसर। उसने अकेला मई लिखा था क्वेश्चन में, तो अब मई लिखा है तो हमें क्या पता मई का मतलब एक मई है कि इकतीस मई है, भाई फर्क पड़ जाएगा ना। एक मई है तो सिर्फ अप्रैल की डेप्शन लगेगी, इकतीस मई है तो मई की भी लग जाएगी। तो आपके पास में बेटा ये नहीं हमारे को समझ आएगा ना, तो हमारी एक महीने की डेप्रिसिएशन आ जाएगी जो अप्रैल की है। कौन से महीने की? अप्रैल की डेप्रिसिएशन तो इसी के बेस पे आएगी ना, अप्रैल की डेप्रिसिएशन तो इसी बेस पे आएगी। तो हमने अज्यूम करके लिख दिया 614.4 का 20 percent into one divided by twelve, जो कि बनता है 10.24। चेक करेंगे सो हमारे पास 614.4 माइनस 10.24, 604.16। ये एक अलग अप्रोच है जहां पे अगर वो मुझे लाइन ना लिखता तो मेरे को आइडियली ये करना चाहिए था। अब ये वैल्यू मेरी बन रही है एक मई 21 वाले दिन, जिस दिन जाके क्या हो रहा है, रिफंड हो रहा है। कितने का? 300 का। तो मेरी जो रिवाइज वैल्यू है उस तारीख की वो बनती है 904.16। वो वैल्यू कितनी बनती है? 904.16। और अब मेरी जो डेप्रिसिएशन है 2021-22 की जो है बेटा, वो तो बेटा सिर्फ 11 महीने की आनी है ना बचे हुए, एक मई से लेके 31 मार्च तक, क्योंकि एक महीना तो पहले निकल चुका है, एक महीना तो पहले निकल चुका है। तो आपकी आइडली डेप्रिसिएशन किस पे बनेगी? अब इस पे बनेगी 904.16 पे 20 परसेंट ग्यारह महीने का। आप समझ पा रहे हैं हम एक आ, महीने की डेट को लेकर हम बारीकी में जा रहे हैं चीज की, और ये बिल्कुल जाना बनता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और आप खुद कहेंगे हाँ सर ये बिल्कुल अब आइडियली बिल्कुल सही बात लग रही है, ये बिल्कुल लगी अब बात मजे वाली कि ऐसे होना चाहिए था तो एक मजा भी आता। हाँ जी, तो ये हमारी बनी 165.76। तो हमारी करंट ईयर की जो टोटल डेप्रिसिएशन है वो कितनी बनती है? वो बनती है 10.24 प्लस 165.76।
वन सेवेंटी सिक्स। ये हमारी बेटा टोटल डेप्रिसिएशन बनती है। ये हम तब पक्का करते आइडली अगर क्वेश्चन वो लाइन ना लिखता कि इस साल की डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं हुई है, तो हमें आइडली ऐसे करना चाहिए था, हमें आइडली ऐसे बेटा करना चाहिए था। अगर क्वेश्चन मुझे वो लाइन ना लिखता, अगर क्वेश्चन मुझे वो लाइन ना लिखता तो मुझे आइडली ऐसे ही आंसर को सॉल्व करना चाहिए था। हरीश बेटा icai ने घुमाया नहीं, icai ने पता है आपको पेपर में क्वेश्चन डाला हुआ ऐसा, आज होमवर्क में दूंगा और वहां उन्होंने ऐसा किया है जो मैंने अब कराया है। समझो बात को, जो सिखा रहा हूं उसका रेलिवेंस है। हाँ अच्छा सर बिल्कुल, हाँ होमवर्क में आज क्वेश्चन मिलेगा उसमें ऐसे ही किया हुआ है क्योंकि उसमें भी लगाया उतने पीरियड का। अच्छा सर फिर तो समझना जरूरी था। हाँ चलो, क्या ये क्वेश्चन हमारा हुआ, क्या ये क्वेश्चन हमारे पास में हुआ? यस सर हमारे पास में क्वेश्चन हो गया है, बिल्कुल ओके, अच्छे तरीके से हो गया, ठीक है ना। अच्छा जी, अच्छा जी, नाउ अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन तो आप मुझे वैसे ही बता देंगे, अगला क्वेश्चन जो है वो बहुत ही आसान सा है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फाइव तो हमने कर लिया था, क्वेश्चन नंबर सिक्स पे हम आते हैं। आपके पास में आ, क्वेश्चन क्या है, हाइजीन लिमिटेड को ग्रांट मिली फिफ्टी लाख की दो हज़ार तेरह में एक स्टेट गवर्नमेंट से towards the installation of pollution control machinery on the fulfilment of certain condition. तो वो ये कहता है आपको एक ग्रांट मिल रही है पचास लाख रुपए की, जो कि स्टेट गवर्नमेंट से मिली पॉल्यूशन कंट्रोल मशीनरी इंस्टॉल करने की, तो ऑब्वियसली मशीन के लिए है। Company however fail to comply with the conditions and consequently उन्हें रिफंड करना बेटा, बेटा ये पैसा जो है दो हज़ार इक्कीस में, और उन्हें अब जाके दो हज़ार इक्कीस में पैसे को रिफंड करना पड़ा। कंपनी ने डेबिट कर दिया उस अमाउंट को मशीनरी अकाउंट में ही दो हज़ार इक्कीस में on the payment of the same, तो उन्होंने मशीनरी को डेबिट कर दिया। चलो कोई दिक्कत की बात नहीं, वैसे आपके पास यानी कि ये शो करता है कि वो मेथड नंबर वन फॉलो कर रहा होगा अगर वो मशीनरी को डेबिट कर रहा है। अब कहता है it also rework the depreciation for the machinery from the date of purchase and pass the adjusting entry in the year to incorporate the retrospective effect of the same. बताओ क्या ट्रीटमेंट उन्होंने सही करी कि नहीं करी? क्या आपकी जब वैल्यू इंक्रीज आप करते हो इस साल, क्या आप स्टार्टिंग से डेप्रिसिएशन को रिकम्प्यूट करते हो कि इसी साल से करते हो? सर हम इसी साल से करते हैं, प्रोस्पेक्टिव इफेक्ट है, जिस साल वैल्यू चेंज हुई आने वाले सालों की डेप्रिसिएशन चेंज होगी, पिछला साल बीत गया जो बीत गया उसका कुछ नहीं करने का। सो हमारे पास सिंपल सी बात है, यहाँ पे वो गलत कर रहा है, यहाँ पे वो गलत कर रहा है आपके पास क्योंकि उसने रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट दिया है। सो आंसर क्या बना, Amount refundable in respect of government grant जो related to specific fixed asset है वो रिकॉर्ड करा जाता है by increasing the book value of asset या by reducing the capital reserve या डेफर्ड इनकम, जो भी केस आ रहा है, मतलब डिपेंडिंग ऑन केस वन है केस टू है जो भी है, ठीक है ना। स्टैंडर्ड फर्दर क्लियर करता है कि पहले ऑल्टरनेटिव में जहां पे बुक वैल्यू को बढ़ाया जाता है, depreciation on the revise book value should be provided prospectively over the residual useful life. ये आपकी बात स्टैंडर्ड ने कही है, ठीक है ना, ये आपकी बात स्टैंडर्ड ने बोली है। अकॉर्डिंगली ट्रीटमेंट जो कंपनी ने करी वो क्या करी, आपके पास वैल्यू को बढ़ाने वाली जो है वो तो सही है, उसमें कोई दिक्कत नहीं। हाउएवर जो ट्रीटमेंट डेप्रिसिएशन की उन्होंने करी एडजस्टिंग विद रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट, वो क्या है, वो आपके पास इम्प्रॉपर है और वो वायलेशन है रेलिवेंट एएस का, एएस नंबर बारह का, ठीक है ना। हमारे पास बेटा हर्ष बेटा मैं इसको लेके आप लोगों को बताऊंगा अभी, आपके लिए मैंने एक अलग से Special क्लास भी ली थी एक बार, how to attempt accounting standard, और मैं अभी भी आप लोगों को बता दूंगा, डोंट वरी, थ्योरी के क्वेश्चंस को कैसे अटेम्प्ट करना होता है आपके पास में, ठीक है ना। It has to be written in different paragraphs, जैसे लॉ का आंसर लिखना है, पहला पैरा एप्लीकेबल लॉ, एप्लीकेबल प्रोविजन, भाई एएस नंबर बारह ये बोलता है रिफंड के केस में करना है। सेकंड पैरा आता है जहां पे आप क्वेश्चन के फैक्ट्स लिख रहे हो कि कंपनी ने ऐसा किया, ऐसा किया, ऐसा किया, और लास्ट में आप अपने पास में क्या करते हो, अपनी तरफ से उसको डिस्कस करके कंक्लूजन करते हो कि जो कंपनी ने किया वो ये चीज सही करी, ये चीज गलत करी, ठीक है ना। सो ये हमारे पास में चीज आती है जो हमारे पास क्वेश्चन को लिखने का एक तरीका होता है, ठीक है ना। ये बात हमारे पास में क्लियर हुई? यस सर, ये बात हमारे पास में क्लियर हुई। कंपनी ने रिट्रोस्पेक्टिवली डेप्रिसिएशन निकाली थी, हमें अपने पास में प्रोस्पेक्टिव करना होता है जब भी रिफंड होता है, हमने क्या करना होता है, प्रोस्पेक्टिव करना होता है जब भी करना होता है। सो क्वेश्चन को मेरे साथ बेटा प्लीज ध्यान से सुना करें, ठीक है ना। नाउ अगली जो ग्रांट आती है बेटा, अब हमारी आती है अगली ग्रांट। नाउ अगली ग्रांट्स बड़ी आसान आसान सी है। सो आइए बेटा हमारे पास में जो है, हमारे पास में जो है यहां पर में नेक्स्ट जो ग्रांट आती है वो आती है related to revenue. Now related to revenue वाले ग्रांट में भी आपके पास क्या चीज आती है, वो कहता है रेवेन्यू पर्पस के लिए, किसी रेवेन्यू खर्चे के लिए आपको ग्रांट मिली है। मान लो आपने अपने एम्प्लॉयज के लिए बेटा आ, लेबर वेलफेयर का खर्चा करना है, जिसके अंदर में एम्प्लॉयज की मेडिकल फैसिलिटीज आपने प्रोवाइड करनी है उनको, उसके लिए आप खर्चा करोगे और उस खर्चे के लिए आपको गवर्नमेंट ग्रांट दे रही है, उस खर्चे के लिए आपको गवर्नमेंट क्या दे रही है, ग्रांट दे रही है। ना अगर आप जो लेबर वेलफेयर का खर्चा करने जा रहे हो एम्प्लॉयज की मेडिकल फैसिलिटी के ऊपर, जो स्टाफ वेलफेयर है, सवाल ये उठ के आता है क्या ये कैपिटल एसेट है कि आपका फिक्स रेवेन्यू खर्चा है? सर ये आपका रेवेन्यू खर्चा है, ये आपका रेवेन्यू खर्चा है। सो मान लो ये आपका खर्चा जो है बेटा, मान लो ये खर्चा जो आपके पास है, ये खर्चा आपके पास में जो है दस लाख रुपए का है और गवर्नमेंट ने जो आपको ग्रांट दी है बेटा इस साल में, वो आपको ग्रांट दे रही है बेटा तीन लाख रुपए की।
तो गवर्नमेंट ने आपको ग्रांट कितने की दी? तीन लाख रुपए की आपको ग्रांट दी। आपका खर्चा कितने का है? दस लाख का है। ना सवाल ये उठ के आता है, इस तीन लाख की ट्रीटमेंट क्या करेंगे? What treatment we will give of this particular three lakh. तो यहाँ पे बेटा हमें स्टैंडर्ड ने बड़ा क्लियरली बोल दिया कि ये जो आपको ग्रांट मिल रही है ये एक रेवेन्यू खर्चे के लिए मिल रही है। तो ऐसा करिए, ऐसा करिए, इसके दो ऑप्शन दे दिए, या तो आप इसे अपने पास अदर इनकम में ले जाओ, मतलब आप इसे इनकम साइड में दिखा दीजिए। जैसे आप वो डेफर्ड Government Grant वाला कर रहे थे ना, यहाँ डेफर्ड की बात नहीं हुई एक बार के लिए, आपके पास ये इनकम साइड पे आ गया। या दूसरा क्या है, इसे आप अपने पास खर्चे में से माइनस कर दीजिए। वही मेथड नंबर वन क्या है, खर्चे में से माइनस कर दो। मेथड नंबर टू क्या है कि इनकम में दिखा दो। तो आप क्या करोगे, पीएनएल में बेटा दो ऑप्शन है, या आप अपने पास सीधा ही खर्चा क्या दिखाओगे, दस माइनस तीन करके सात लाख। ये ऑप्शन नंबर टू क्या आपके पास में, आप अपने पास इधर दिखाओगे दस लाख का आपके पास खर्चा है और इधर दिखाओगे तीन लाख की आपकी इनकम है, ये एक्सपेंस हो जाएगा, इधर तीन लाख की इनकम हो जाएगी। तो बात वही है, उसमें कोई फर्क नहीं है, उसमें कोई फर्क नहीं है बेटा, ठीक है ना। So either show it as a deduction from the expenditure just like the fixed asset, और either show it on the income side. ये बिल्कुल आपके पास सेम बात है, ये बिल्कुल आपके पास सेम बात है। अब इसमें एक छोटा सा पॉइंट आता है, ध्यान से सुनना मेरी बात को, ध्यान से सुनना। आपने गवर्नमेंट से पता है क्या बोला, आपने गवर्नमेंट से पता है क्या बोला, आपने कहा जी मैंने अपने एम्प्लॉइज को मेडिकल फैसिलिटीज का खर्चा करना है और मैं ना ये खर्चा अगले पांच साल तक करूंगा। मैंने गवर्नमेंट को क्या बोला कि मैं ये खर्चा अगले पांच साल तक करूंगा, मतलब मैंने गवर्नमेंट के सामने प्रस्ताव रखा कि मेरी तरफ से जो खर्चा होना है ईयर वन टू ईयर फाइव तक होना है, हर साल मैं दस दस लाख का खर्चा करूंगा। तो गवर्नमेंट ने कहा ठीक है, तुम्हारी ग्रांट तीन लाख अगर एक साल की थी तो मैं तीन लाख तुम्हें पांच सालों के हिसाब से पंद्रह लाख रुपए की ग्रांट आज ही दे देती हूँ। गवर्नमेंट ने हमें क्या कहा, पंद्रह लाख रुपए का अपने पास ग्रांट आज ही दे दिया, पंद्रह लाख की ग्रांट हमें आज ही दे दी, क्योंकि हमने खर्चा रेवेन्यू वाला पांच साल तक करना है। देखो अगर खर्चा वो होना ही एक साल का था फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर कोई दिक्कत नहीं है, जो पैसा मिला सारा पीएल में उसी साल चला गया क्योंकि रेवेन्यू का है, चाहे खर्चे में से कम करा चाहे इनकम में आपके पास दिखा दिया। पर अगर आपको इकट्ठे पांच सालों के लिए पैसा मिल गया और है रेवेन्यू खर्चे के लिए, है रेवेन्यू खर्चे के लिए, तो क्या आप पंद्रह का पंद्रह लाख ईयर वन में ही इनकम के तौर पे दिखा दोगे? क्या आपको ऐसा करना चाहिए? क्या इनकम में से या रिडक्शन फ्रॉम एक्सपेंडिचर जो आप कर रहे थे, क्या आपको सारे का सारा पहले साल ही दिखा देना चाहिए? The answer is absolutely no. Logic की बात है यार, जब खर्चा पांच साल होना है तो उस ग्रांट को भी तो धीरे धीरे करके अमोर्टाइज करूंगा ना।
जब खर्चा आपके पास पांच साल में होगा तो ग्रांट के अमाउंट को भी तो आपके पास पांच सालों में डालूंगा ना। तो ये आप पंद्रह लाख अगर ऐसा कर रहे हैं तो गलत कर रहे हैं। इफेक्टिवली आप क्या कर रहे हैं कि कंसिडरिंग कि हमारा खर्चा बराबर होना है तो हम अपने पास में पंद्रह लाख को पांच सालों में डिवाइड कर देंगे। हम हर साल तीन तीन लाख रुपए अपने पास लेके जाएंगे, हम हर साल तीन तीन लाख रुपए अपने पीएल में लेके जाएंगे। और वो लेके कैसे जाएंगे, चाहे खर्चे में से कम कर दो चाहे इनकम साइड पे दिखा दो, मतलब उस तीन लाख को खर्चे में से कम करके दिखा दो या इनकम साइड पे दिखा दो, वो आपकी मर्जी है। बट सवाल ही उठा जो बाकी अमाउंट बचा उसका क्या करना है बेटा। वो जो बाकी अमाउंट है वो कहाँ ही दिखेगा बेटा, वो उस केस में डेफर्ड Government Grant में ही दिखेगा ना, वो डेफर्ड इनकम है, वो आपकी डेफर्ड इनकम है। The reason is क्योंकि उसका पूरा इस साल नहीं कर रहे, तो पहले साल के एंड में उसमें कितना बचेगा, पंद्रह में से अगर तीन निकल गया तो बारह बचेगा ना, वो धीरे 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 करके खत्म हो जाएगा। मैचिंग कॉन्सेप्ट की बात है बिल्कुल। सो हमारे पास एक सिंपल सी बात है, जब खर्चा पांच सालों में होना है तो भाई ग्रांट का अमाउंट कैसे पहले साल रिकॉर्ड कर देंगे, तो हम अपने पास धीरे धीरे करते करते उसे खत्म कर देंगे। सो आपके पास जो है बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड में आ जाएगा, तीन तीन लाख हर साल कम होता जाएगा, तीन तीन लाख हर साल कम होता जाएगा। आपको पॉइंट समझाना जरूरी था, स्टैंडर्ड ने तो देखो बड़ी क्लियर सी बात बोली, उसके हिसाब से तो क्या था कि भाई सीधा है, खर्चे में से कम कर दो या तो या इनकम साइड पे दिखा दो, भाई खर्चे में से कम कर दो या इनकम साइड, ये नॉर्मली उस साल वाले के हिस्से की बात है या उसी साल के लिए मिला। पर अगर एक ही बार में बहुत सारे सालों का पैसा अभी मिल गया तो फिर तो मैचिंग कॉन्सेप्ट अप्लाई करोगे ना, मैचिंग कॉन्सेप्ट अप्लाई करोगे। सर इसका भी रिफंड हो सकता है। अरे मुन्ना देश में कुछ भी हो सकता है, इस दुनिया में कुछ भी हो सकता है बेटा, इसका भी तो रिफंड हो सकता है ना। तो अगर रिलेटेड टू रेवेन्यू है और उस ग्रांट का बेटा रिफंड अगर होता है, उस ग्रांट का अगर रिफंड होगा तो क्या होगा सर? सिंपल सी बात है, जो पहले किया टू बैंक तो किया ही जाएगा। अगर तो देखो अब अगले साल जाकर रिफंड करना पड़ा, बारह लाख बचा था, अगर पहले ही ज्यादा मिल गया, ज्यादा मिल गया था तो ऑब्वियस सी बात है बेटा कुछ बचा होगा, कुछ बचा होगा। और ऐसा भी हो सकता है कि कुछ ना बचाओ, मिली एक साल की थी और अगले साल रिफंड करना, जो भी है, अगर आपके पास बचा हुआ था तो पहले उसे यूटिलाइज कर लेंगे ना, और बाकी को कहां ले जाएंगे, पीएल में। अगर देखो कुछ भी नहीं बचा सारा लॉस, अगर कुछ बचा है तो पहले यूज कर लो। मतलब मान लो हमारे पास जैसे वही केस है, अगर हमें रिफंड सेकंड ईयर में करना पड़ गया तो पंद्रह रिफंड कर रहे हैं, बैलेंस तो बारह बचा है ना, तो बाकी तीन पीएनएल में चला गया। और अगर हमारे पास में जो है यहां पर में हमारे पास में जो चीज आती है वो आपके पास क्या बात होती है, हमारे पास बेटा बारह तीन और पंद्रह आपके पास बना। अगर हमारे पास में बेटा वो आ, पहले साल का ही था, वो मिला ही तीन लाख था, जिसका रिफंड अगले साल जाके करना पड़ा, फिर तो डेफर्ड गवर्नमेंट ग्रांट है ही नहीं ना, फिर सारा पीएल में चला जाएगा। सिंपल सी बात है। तो अल्टीमेटली क्या है, अगर तो ज्यादा सालों का मिला था तो हो सकता है कुछ बचा होगा, तो पहले उसे यूज कर लो और बाकी को कहां ले जाओ, पीएनएल में ले जाओ, बाकी को कहां ले जाओ, पीएनएल में ले जाओ। तो उसने बिल्कुल यही बात करी, बाकी को कहां ले जाओ, पीएनएल में ले जाओ। तो यही चीज आपके पास स्टैंडर्ड ने बोली है, बहुत ही आसान सी बात करी है हमारे स्टैंडर्ड ने यहाँ पर में, इससे ज्यादा लाइफ में कुछ भी आसान हो नहीं सकता, बिल्कुल बात। और इसी से रिलेटेड हमारे पास एक छोटा सा क्वेश्चन है, एक छोटा सा क्वेश्चन है बेटा, जो कि हम क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं, स्टडी मैट में क्वेश्चन गिवन है ये वाला। सो हम ये क्वेश्चन को देखते हैं, क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कहता है सुप्रिया लिमिटेड, नाम बड़ा अच्छा है, सुप्रिया लिमिटेड को ग्रांट मिली ट्वेंटी फाइव हंड्रेड लैक्स की ड्यूरिंग द accounting ईयर बीस इक्कीस from the government for welfare activities to be carried on by the company for its employees. Okay, ये जो पैसा मिल रहा है वेलफेयर एक्टिविटीज के लिए मिल रहा है, फिक्स एसेट के लिए नहीं है, तो ये रेवेन्यू नेचर की ग्रांट होगी, रेवेन्यू वाली की ग्रांट होगी बेटा, ठीक है ना। ग्रांट ने हमें कंडीशंस बताई यूटिलाइजेशन की, ग्रांट ने हमें बोला भाई इस पैसे को इस तरीके से यूटिलाइज करना है, जबकि अगले साल जाके ही ये पता चला कि कंडीशंस पूरी आपने नहीं करी। ओ माय गॉड, कंडीशंस आपने पूरी नहीं करी और ग्रांट के पैसे को आपको वापस करना पड़ा पूरे का पूरा। कहता है कि बता दीजिए आप अपने पास में क्या accounting ट्रीटमेंट होगी फॉलो एएस बारह के हिसाब से, एएस बारह के हिसाब से क्या accounting ट्रीटमेंट फॉलो करी जाएगी। तो सिंपल सी बात है बेटा, ये रेवेन्यू नेचर की ग्रांट है हमारी, और रेवेन्यू नेचर की ग्रांट में हमें क्या चीज बोली जाती है सर? रेवेन्यू नेचर की ग्रांट में ये चीज बोली जाती है कि गवर्नमेंट ग्रांट, वैसे तो जनरल रूल क्या है, जब भी रिफंडेबल होती है वो आपके पास क्योंकि कंडीशन पूरी नहीं होती और वो अपने आप में एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम बन जाती है, ठीक है ना। अब हमारे पास में जो अमाउंट रिफंडेबल है गवर्नमेंट ग्रांट का, वो अप्लाई होता है पहले अनएमोर्टाइज्ड डेफर्ड क्रेडिट से, अगर वो बचा है, अगर वो बचा है, और वो कब बचा होगा, अगर वो बचा है वो कब बचा होगा बेटा, वो तब बचा होगा अगर आपको, जैसे मैंने एग्जांपल लिया तो पांच सालों के लिए इकट्ठा पैसा मिल गया और वो विद इन फाइव ईयर्स में रिफंड हो रहा है तो बचा होगा। अगर मिला ही एक साल के लिए था फिर तो बचेगा ही नहीं, फिर तो पिछले साल वो पीएल में चला गया है सारे का सारा, तो फिर कहां से बच जाएगा, ठीक है ना। तो हमारे पास में to the extent amount refundable exceed such credit, और यहाँ पे डेफर्ड क्रेडिट अगर एग्जिस्ट नहीं करता तो अमाउंट कहां चले जाएगा, सीधा ही सीधा जो भी अमाउंट है पीएनएल अकाउंट में चला जाएगा, पीएनएल अकाउंट में चला जाएगा, ठीक है ना। और इन द प्रेजेंट केस हमारे पास वही चीज आ रही है, जो रिफंड है अमाउंट वो कहां दिख जाएगा, पीएल में, क्योंकि वो मिला ही कौन से साल का, पिछले साल का। अब जब पिछले साल का मिला था तो ऑब्वियसली वो पिछले साल पीएनएल में रिकॉर्ड हो गया था, खर्चा कम करके इनकम के तौर पे दिखा के, वो एक ही साल का था। तो अब इस साल जब रिफंड करोगे तो सारे का सारा कहाँ जाएगा, पीएनएल में ही आ जाएगा, ठीक है ना, एज एक्स्ट्राऑर्डिनरी आइटम इस साल में। बेटा जब भी ये क्वेश्चन आता है ना रिफंड का, आप एग्जामिनर को पता है क्या है ये जरूर बताओ, एंट्री क्या डलती है। देखो एंट्री डालने से ना आप अपनी क्लैरिटी एग्जामिनर के सामने जरूर पेश कर रहे हो कि you know the concept absolutely in आपके पास प्रॉपर मैनर, कि first utilise unamortised deferred credit और बाकी जो बचा, या अगर वो एग्जिस्ट ही नहीं करता तो बाकी पीएन में डाल दो, ठीक है ना। और अगर वो एग्जिस्ट कब करेगा, वो एग्जिस्ट बेटा तब करेगा जैसे अपने पास, बिल्कुल सही बात है कि हमारे पास अगर एक साल से ज्यादा पीरियड के लिए था, वो मल्टीपल ईयर्स के लिए बात हुई भी थी और उसके विदिन में आपके पास रिफंड हो गया, उसके विदिन में आपके पास रिफंड हो गया। क्या ये ग्रांट हमें समझ आई है? अरे सर बहुत ही आसान निकली है, तो हम तो सोच के बैठे थे पता नहीं क्या ही होगा इस ग्रांट में। अब चलो अगली एक और ग्रांट सिखाऊं। हाँ सर सिखा दो। अगली ग्रांट बेटा बड़ी आसान है, इसका कुछ पार्ट यहां से बताना है आपको। कहता है जो अगली ग्रांट आ रही है ना वो किसी स्पेसिफिक एसेट के लिए नहीं है, वो आपके पूरे प्रोजेक्ट के लिए है। आपको कहा गया जाओ बैकवर्ड एरिया में फैक्ट्री सेटअप करो, आपने कहा ठीक है गवर्नमेंट को, गवर्नमेंट से आपने पूछा क्या दोगे फैक्ट्री लगाने का, क्या दोगे फैक्ट्री लगाने का अपने पास में, तो हमारे पास में उन्होंने बोला हम तुम्हारे टोटल प्रोजेक्ट का जितना खर्चा तीस परसेंट हम देंगे। हमने कहा जी एक करोड़ का खर्चा लगा, एक करोड़ का हमारे पूरे प्रोजेक्ट के लिए खर्चा लगेगा। गवर्नमेंट कहती है ठीक है मैं तीस लाख की थर्टी परसेंट की तुम्हें ग्रांट दे दूंगी, थर्टी लैक्स की हमें ग्रांट मिल रही है। क्या ये एक स्पेसिफिक एसेट के लिए? The answer is no. हमारे पास में ये आपके पास में किसी स्पेसिफिक एसेट के लिए नहीं है, ये हमारे पास जो ग्रांट मिल रही है पूरी फैक्ट्री के सेटअप के लिए, पूरे प्रोजेक्ट के लिए, पूरे आपके पास एक पूरे प्रोजेक्ट के पर्पस के लिए। अब जब हमारे पास बेटा यहां पर में जो ग्रांट मिलती है वो पूरे प्रोजेक्ट के लिए मिलती है, पूरे कैपिटल आउटले के लिए मिलती है, जो आपकी पूरी एक इन्वेस्टमेंट होने जा रही है प्रोजेक्ट में, तो इफेक्टिवली जो गवर्नमेंट है वो एक तरीके से एक्ट कर रही है एज अ प्रमोटर। जैसे आप लोग प्रमोटर्स है, आप लोगों ने जो कंपनी खोली वो है, तो कहीं ना कहीं गवर्नमेंट से भी जो पैसा है वो एक तरीके से एक्टिंग एज अ प्रमोटर आया, ठीक है ना। बट एक बात सत्य है, अटल सत्य है, जो आपने लोगों से पैसा लिया वो पैसे के बदले आप लोगों को शेयर्स दिए तो वो शेयर कैपिटल होगा। बैंक से लोन लिया होगा तो लोन का पैसा आपको वापस करना है, वो तो करना ही करना है ना, तो बैंक लोन के रूप में दिख रहा होगा। यहां पे आपने नॉर्मल पार्लेंस में तो गवर्नमेंट ने खुशी खुशी पैसा दे दिया आपको, और गवर्नमेंट को नॉर्मल पार्लेंस में पैसा नहीं देना, तो वो कहता है कि इस अमाउंट को कहां लेके जाओ, कहता है इस अमाउंट को लेके जाएंगे आप कैपिटल रिजर्व में।
कहां लेके जाएंगे? कैपिटल रिजर्व में। ना शेयर कैपिटल में जाएगा क्योंकि आपने कोई शेयर्स नहीं दिए, ना ही ये कोई लोन है, कोई बोरिंग है, ये कैपिटल रिजर्व में दिखेगा और ये हमारे शेयर होल्डर फंड्स का पार्ट है। ये किसी एसेट की कॉस्ट में से कम भी नहीं हो रहा। क्यों नहीं हो रहा? क्योंकि किसी स्पेसिफिक एसेट के लिए नहीं है, ठीक है ना। सो हमारे पास these are given with reference to total investment in an undertaking, contribution towards total capital outlay and no repayment is ordinarily expected. और इसकी कोई रीपेमेंट नॉर्मल कोर्स में रिटर्न की बात नहीं है, ठीक है ना। No repayment is ordinarily expected. So example के तौर पे कैपिटल सब्सिडी है, इन्वेस्टमेंट इन बैकवर्ड एरिया जैसे भी आ रहा है, तो ये अमाउंट जाएगा कहां पे? कैपिटल रिजर्व में। तो एंट्री सिंपल बनेगी बेटा, एंट्री बनेगी बैंक टू कैपिटल रिजर्व। जो पैसा आ रहा है वो कहां जाएगा? कैपिटल रिजर्व में जाएगा। सर ये कैपिटल रिजर्व में जाएगा तो क्या मैं इसे लोगों को बांट सकता हूं डिविडेंड के तौर पे? अरे यार कैसी बात कर रहे हो, पैसा उठाया प्रोजेक्ट के लिए, ये थोड़े ना एग्जिस्टिंग वालों के बांट दोगे। तो खुद सोचो, एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को थोड़ा बांट। तो स्टैंडर्ड ने बात क्लियर लिख दी, ना ही इसे बांट सकते डिविडेंड के तौर पे और अपने पास में ना ही इसे डेफर्ड इनकम मान सकते हैं। मतलब आप ये नहीं कर सकते धीरे धीरे करके सर पीएनएल में ले जाएंगे, प्रॉफिट बढ़ा देंगे तब डिविडेंड बांट देंगे, ना इकट्ठे में बांट सकते हो ना धीरे धीरे करके इनकम रिकॉर्ड करते हो। ये बैलेंस शीट में बेचारा ऐसे ही पड़ा रहेगा, ये ऐसे ही पड़ा रहेगा, ये हमारा बैंक टू कैपिटल रिजर्व दिखता रहेगा, ठीक है ना। ये ऐसे ही आपके पास रहेगा। और इस पैसा जो आ रहा है उसको यूज किसके लिए करोगे? प्रोजेक्ट के लिए करोगे, प्रोजेक्ट के लिए करोगे, ठीक है ना। तो ना ही इसे बांट सकते हो इनकम के तौर पे और ना ही इसे डिविडेंड के तौर पे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो जो पैसा हमें प्रमोटर कंट्रीब्यूशन का मिलता है बेटा वो कहां जाता है सर? कैपिटल रिजर्व में जाता है। ना ही डिविडेंड के तौर पे बांट सकते हैं, ना ही इसे डेफर्ड इनकम बांट सकते हैं। तो ये पॉइंट हमें ध्यान रखना है, कैपिटल रिजर्व में जाएगा, ये नहीं कर सकते। अगर कल को, अगर कल को इस पैसे को रिफंड करना पड़ा तो सोचो सोचो सोचो, अगर आपने कंडीशंस वायलेट कर दी तो सर सिंपल सी बात है, जहां लेके गए थे उसी को उल्टा कर दो। भाई लेके आप कैपिटल रिजर्व में गए थे तो रिफंड होने पे उसी को रिड्यूस कर दो ना। अगर आपके पास में जो है अल्टीमेटली हमारे पास में जो है क्या चीज है, अगर हमारे पास रिफंड हो रहा है तो बेटा क्या ही करेंगे सर, कैपिटल रिजर्व ही कम करेंगे। सिंपल सी बात है ना, क्योंकि लेके जब कैपिटल रिजर्व में गए थे तो रिफंड के समय यही होगा ना। तो एंट्री क्या बनेगी sir, capital reserve to bank.
जो ट्रीटमेंट पहले की थी जब ग्रांट मिली थी उसी को अपोजिट करोगे ना, कोई हटके थोड़ी ना कर दोगे। नहीं नहीं, जब मिला था तब कुछ और किया था, अब जब रिफंड करेंगे कुछ तूफानी करेंगे। अरे भाई उसी का उल्टा करना है और क्या करना है। सो हमारे पास में नॉर्मल एंट्री आएंगी रिड्यूस कैपिटल रिजर्व, ठीक है ना, ये एंट्री आपके पास बनेगी, ठीक है ना। अब हमारे पास में एक तो ये वाली ग्रांट आ गई, अगली वाली भी छोटी है, इसके साथ ही कर लेते फिर क्वेश्चन इकट्ठे हो जाएंगे, ठीक है ना। अगली वाली भी आसान है। अगली एंड आ रही है non monetary government grant. Non monetary का मतलब क्या होता है? नॉन मॉनिटरी का बेटा मतलब होता है कि आपके पास में गवर्नमेंट ने आपको पैसा नहीं दिया। देखो जी ऐसा था, गवर्नमेंट ने बोला मशीनरी कितने की पड़ रही है मार्केट से, मैंने बोला जी एक करोड़ की पड़ रही है। गवर्नमेंट ने कहा ठीक है चालीस लाख रुपए तो तुम्हें मैं ही दे दूंगा। तो आपने एक करोड़ किसी को दिए, चालीस लाख गवर्नमेंट से मिले, तो आपकी कॉस्ट तो साठ लाख पड़ी ना। गवर्नमेंट ने पता है आपको क्या बोला, ऑप्शन दिया, कहता है ऐसा करो तुम टेंशन मत लो, तुम मेरे से ही साठ लाख में ले जाओ, मतलब मैं ही तुम्हें सस्ते दाम पे दे देता हूं। मतलब अब गवर्नमेंट पैसे नहीं दे रही, गवर्नमेंट अब आपको एसेट दे रही है, गवर्नमेंट अब आपको एसेट दे रही है, पैसा नहीं आ रहा, एसेट सीधा आ गया। तो गवर्नमेंट ने आपके पास क्या बोला कि आपके पास में लो जी लो, खुश रहो, तुम्हें सस्ते दाम पे एसेट दे दिया, जो एक करोड़ का एसेट था तुम्हें साठ लाख का दे दिया। तो बेटा अब सवाल उठा, आप एंट्री किस पे डालोगे? सर सिंपल सी बात है, जिस दाम पे पड़ रहा है, मेरी कॉस्ट साठ लाख है, मैं उसी पे दिखाऊंगा ना। तो अगर गवर्नमेंट ने मुझे कोई चीज दी और उसके मैंने पैसे गवर्नमेंट को दिए, वो सस्ते दाम पे है मार्केट से, तभी मैं गवर्नमेंट से लूंगा, तो मेरी कॉस्ट वही है, मेरी कॉस्ट वही है। सो हमारे पास सिंपल सी बात है, अगर सस्ते दाम पे मिल रहा है तो उसको कितने पे दिखाना है, जिस प्राइस पे मिल रहा है, जो आपकी जेब से पैसा जा रहा है, जो आपकी जेब से पैसा जा रहा है। पता है आपको कई बार गवर्नमेंट इतनी मेहरबान हो जाती है जो आप विश्वास भी नहीं करोगे, वो आपको एसेट मुफ्त में दे देती है। ओ हो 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 हो, वो आपको एसेट मुफ्त में ही दे दिया, कोई पैसे मत दो, ये लो एसेट ले जाओ, हम बहुत ही खुश है तुम्हारे से, we are very happy from you, तुमने वो कर दिखाया जो बाकी लोग नहीं कर रहे पा रहे थे, सो लो जी लो एसेट ले लो। तो मैं क्या बोलूंगा, मैं कहूंगा जी मेरी जेब से कोई पैसा गया? अरे नहीं गया। सो मैं अपने पास में क्या उसको अपने पास रिकॉर्ड ही नहीं करूंगा। आ, सर हम तो सिंपल बोलते हैं, जब पैसा गया ही नहीं तो रिकॉर्ड ही मत करो। पहला ऑप्शन क्या आता है, रिकॉर्ड ही मत करो। पर यहां पे बेटा स्टैंडर्ड ने हमारे पास में क्लियर बोल दिया, वो कहता है ऐसा नहीं है, हम अपने पास में इसे रिकॉर्ड करेंगे, हम इसे रिकॉर्ड करेंगे। कहता है पर जो दिखाना है ना इसे, पता है किस पे दिखाना है, नॉमिनल वैल्यू पे तो कम से कम दिखाना है। आपकी जेब से पैसा नहीं गया, तो आप पैसा तो जब जा ही नहीं रहा तो बात ही नहीं आती, पर आप इसे शो करेंगे, प्रेजेंट करेंगे किस पे, नॉमिनल वैल्यू पे। नॉमिनल वैल्यू का मतलब क्या होता है सर? नॉमिनल वैल्यू का मतलब होता है बेटा शगुन। शगुन सुना है? अरे किसी लड़की का नाम नहीं है, जो शादी में शगन दिया जाता है वो शगन की बात हो रही है। वो आपके पास जो है, जब मान लो एक रुपया, दस रुपया, किसी को ग्यारह रुपये अच्छे लगते हैं, किसी को इक्यावन रुपए, एक सौ एक रुपए, किसी भी वैल्यू पे दिखा दो। हाँ, सो हमारे पास में जो शगन है बेटा वो नॉमिनल वैल्यू की बात है यहाँ पर में, तो आपको जो ठीक लगता है उस वैल्यू पे वो आप जिस मर्जी पे दिखा दो। सो अल्टीमेटली क्या है, ताकि वो किताबों में डिस्क्लोज हो जाए, ताकि वो किताबों में प्रेजेंट हो जाए, ताकि वो किताबों में दिख जाए, इस वजह से आपके पास में वो दिखाया जाता है। सो, हमने क्वेश्चन में कभी एक रुपया, ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपए, इक्यावन रुपए, एक सौ एक रुपए चंदा नहीं इकट्ठा करना। हमने अपने पास जो है, हमने अपने पास में जो है यहां पर में सिंपल सी बात है, हमने आंसर लिख के आना है at nominal value. Balance sheet में ही शो करेंगे बेटा, बिल्कुल। एक करोड़ एक बस इतना शगुन चाहिए, हाँ बिल्कुल, जिसको जितना जितना शगन चाहिए ना अपने पास में मम्मी से कह देना, पापा से कह देना कि हमें उतना शगन दे दीजिए आज की तारीख में, तो वो तुम्हारे को अच्छे से शगन देंगे, पूरे वाला, प्रॉपर वाला, ठीक है। हाँ हाँ यामिनी बेटा, सौ करोड़ की मशीन हम एक रुपए पे दिखा रहे हैं क्योंकि मेरे को गवर्नमेंट ने कोई पैसे नहीं दिए, गवर्नमेंट ने कोई पैसे नहीं लिए, मेरी जेब से पैसा ही नहीं निकला, तो मैं क्या करूं। हमने आंसर में एक ग्यारह इक्कीस नहीं लिख के आना है, हमने आंसर में क्या वर्ड यूज करना है, नॉमिनल वैल्यू यूज करना है, अगर मुफ्त में चीज मिल रही है, ठीक है ना। चलो हाँ जी, वो कह रहा है हम कैसे दिखा सकते हैं एक करोड़ की मशीन को पांच रुपए में, लिख कर बैलेंस शीट में लिखना है मशीनरी पांच रुपए, मशीनरी इक्कीस रुपए। भाई जब पैसा ही नहीं गया जेब से तो यही करोगे ना, और कैसे करोगे। हाँ रीवैल्यूएशन कर दोगे यार, वो सेपरेट चीज है, we are not counting about the revaluation, that is a separate thing all together. We are learning standard क्या बोल रहे हैं, जब पैसा गया ही नहीं जेब से तो उसे प्रेजेंट करना है बस नॉमिनल वैल्यू पे, ठीक है ना। क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, संतोष लिमिटेड को ग्रांट मिली आठ करोड़ की गवर्नमेंट से फॉर फैक्ट्री की सेटअप के लिए एक बैकवर्ड एरिया में, ठीक है ना। इस ग्रांट में से उसने दो करोड़ की क्या बांट दिया, इस डिविडेंड बांट दिया। अरे ये तो गलत काम नहीं कर दिया आ, सर, आठ करोड़ की तो ग्रांट मिली हमें फैक्ट्री सेटअप के लिए, उसमें से हमने दो करोड़ का तो डिविडेंड बांट दिया, ये अमाउंट तो कैपिटल रिजर्व में जाता है फैक्ट्री सेटअप के लिए बैकवर्ड एरिया में, ये प्रमोटर कंट्रीब्यूशन वाली आ गई। हाँ सर बिल्कुल।
अब हमारे पास में ऑल्सो संतोष लिमिटेड को एक जमीन भी मिली फ्री ऑफ कॉस्ट की गवर्नमेंट से, और उसने इसे रिकॉर्ड ही नहीं किया, क्योंकि वो कहता कोई पैसा ही नहीं जेब से निकला तो रिकॉर्ड नहीं किया। वही जो आप भी सोच रहे थे और मैं भी सोच रहा था, पर स्टैंडर्ड ने ऐसा नहीं सोचा। स्टैंडर्ड ने कहा दिखाना है ताकि प्रेजेंट हो सके, डिस्क्लोज हो सके, ठीक है ना। तो कह रहा है क्या ट्रीटमेंट दोनों ग्रांट की सही है? <laughs> कैसी बात कर रहा है। हमारे क्वेश्चन में जो अकाउंटेंट होता है ना बेटा, कंपनी का अकाउंटेंट, वो निकम्मा और नालायक ही होता है, उसने स्टैंडर्ड नहीं पढ़ा होता, आप लोगों की तरह वो इंटेलिजेंट थोड़ी ना है। तो उसने गलती कर दी दोनों जगह। पहली जगह में ये गलती करी कि उसने जो आठ करोड़ मिले थे फैक्ट्री को सेटअप करने के लिए, दो करोड़ तो डिविडेंड के तौर पे शेयर होल्डर्स को बांट दिया उसने, खा गया पैसे वो, और जो लैंड है उसे दिखाना है नॉमिनल वैल्यू पे, ठीक है ना। सो हमारे पास accounting फॉर गवर्नमेंट ग्रांट के हिसाब से अगर grant in the nature of promoter contribution है with reference to total investment in undertaking है या contribution towards total capital outlay है और कोई रीपेमेंट उसकी ऑर्डिनरली एक्सपेक्टेड नहीं है, तो वो कहाँ जाएगा? वो जाएगा कैपिटल रिजर्व में। वो जाएगा कहाँ पे? कैपिटल रिजर्व में। फिर हमारे पास में यहाँ पे कहता है this grant should be treated as capital reserve which can neither be distributed as dividend nor considered as deferred income, ठीक है ना। सो हमारे पास में वो आपके पास में जो ग्रांट है वो कैपिटल रिजर्व में जाएगी, ना ही उसे डिविडेंड के तौर पे बांट सकते हैं, ना ही उसे हम अपने पास डेफर्ड इनकम के तौर पे कर सकते हैं। और जो दूसरा केस है, दूसरा केस है बेटा, उसमें भी क्या हो रहा है, इवन इफ कंपनी ने अपने पास में बेटा पैसा नहीं खर्चा लैंड के एक्विजिशन के लिए, पैसा नहीं भी गया जेब से, तो भी हमने क्या बोला था, लैंड को किताब में रिकॉर्ड करना है बेटा, किस पे, नॉमिनल वैल्यू पे, उसे दिखाना है, शो करना है। अब हमने यहाँ इसके एग्जाम्पल नहीं देने बैठ जाने ब्रैकेट में एक दस ग्यारह इक्कीस इक्यावन, ये नहीं, वो नॉमिनल वैल्यू लिख के छोड़ दो बस, ठीक है ना, दिखाना है। सो ट्रीटमेंट जो दोनों ग्रांट्स की करी उसने वो इनकरेक्ट ही करी एज पर एस बारह, दोनों ग्रांट की ट्रीटमेंट उसने गलत ही करी। अरे डिविडेंड के तौर पे बांटते, रिफंड करना तो पड़ेगा ही, कंपनी को अपनी जेब से करना पड़ेगा, शेयर होल्डर्स को खुश करने के चक्कर में पहले तो गलती करी। ऑडिट का सब्जेक्ट पढ़ोगे ना, वहां ऑडिटर क्वालिफाई करेगा रिपोर्ट को, और वैसे ही आपके पास रिफंड करना ही पड़ जाएगा जब आपने ऐसा किया तो, ठीक है ना। अच्छा जी, नाउ नेक्स्ट हमारे पास क्या आ रहा है, एक जनरल क्वेश्चन आ रहा है, और ऐसा क्वेश्चन भी हमारे पास पेपर के अंदर बन के आता है। जब वो आपके पास बेटा ये चीज बोलता है तो हमारे पास में बेटा यहाँ पर में वो आपको अलग अलग टाइप्स ऑफ ग्रांट दे रहा है। अब जब अलग अलग टाइप्स ऑफ ग्रांट देता है तो अल्टीमेटली आपके पास उसमें क्या करना होता है हमें, ठीक है ना। कहता है हाउ वुड यू आपके पास treat the following in the accounts in the accordance with AS number बारह। वो अलग अलग नेचर की ग्रांट दे रहा है हमारे पास में।
कह रहे हैं thirty five lakhs received from local authority for providing medical facility to the employees. तो भाई पैंतीस लाख की ग्रांट मिली मेडिकल फैसिलिटी के लिए, कौन से नेचर की ग्रांट है? आ, सर ये ग्रांट जो है वो रेवेन्यू नेचर की है। हर्ष बेटा वो क्वेश्चन बताएगा ना गवर्नमेंट के साथ में क्या कंडीशन है, पूरा रिफंड करना है कि दो करोड़, वो हम क्यों अपने पास सोच रहे हैं, रिफंड के पूछेगा हम ट्रीटमेंट बता देंगे। गवर्नमेंट के साथ में क्या बातचीत हुई है वो आपको नहीं पता ना, या मैं गवर्नमेंट से पूछ के आता हूँ, पहले मैं कहूंगा आठ करोड़ दो, फिर मैं तुम्हें दो करोड़ के बारे में बताता हूँ। अच्छा जी, इसकी बात तो रेवेन्यू नेचर की ग्रांट की बात हो रही है, ये कौन सी ग्रांट है? रेवेन्यू नेचर, क्योंकि मेडिकल फैसिलिटी के लिए। तो ये आपके पास ग्रांट रिसीव्ड है in the nature of the revenue grant, ठीक है जी। इन ग्रांट्स को क्या करते हैं बेटा, हम प्रेजेंट करते हैं credit in the PNL statement या सेपरेटली, या आपके पास अदर इनकम के तौर पे, या ऑल्टरनेटिवली क्या कर सकते हैं बेटा, इसको डिडक्ट भी कर सकते हैं रिस्पेक्टिव खर्चे में से। तो या तो खर्चे में से कम कर दो या इनकम साइड पे दिखा दो, या खर्चे में से कम कर दो या इनकम साइड पे दिखा दो, यही हमने पढ़ा था, ठीक है ना। फिर कहता है हंड्रेड लैक्स की आपके पास सब्सिडी मिल रही है आपको गवर्नमेंट से for setting up unit in a notified backward area. कहते हैं जी गवर्नमेंट से ग्रांट मिली है बैकवर्ड एरिया में फैक्ट्री सेटअप करने की, तो ये कौन सी हो गई सर? ये हो गई आपके पास में प्रमोटर कंट्रीब्यूशन वाली। ये कौन सी होगी? प्रमोटर कंट्रीब्यूशन वाली। सो यहाँ पे आपके पास in the nature of promoter contribution है। सो ये आपके पास ना ही, ये आपके पास क्या मानी जाएगी, ट्रीटेड एज कैपिटल रिजर्व, जिसे ना ही डिविडेंड के तौर पे बांट सकते हैं, ना ही डेफर्ड इनकम में लेके जा सकते हैं। सो ये हो गई प्रमोटर कंट्रीब्यूशन वाली ग्रांट, ठीक है ना। आप खुद देख सकते हैं, जब आपको स्टैंडर्ड आ गया है, चीजें पता चल गई है, तो आपका आंसर खुद ऑटोमेटिकली निकलना शुरू हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये सौ लाख रुपए कहां जाएगा? कैपिटल रिजर्व में, ठीक है ना। देन अगला केस क्या है, दस लाख रुपए की ग्रांट मिली गवर्नमेंट से installation of anti pollution equipment के लिए। एंटी पॉल्यूशन इक्विपमेंट इंस्टॉल कर रहे हैं, उसके लिए दस लाख की ग्रांट मिली, उसके लिए दस लाख की ग्रांट मिली। क्या करेंगे, क्या करेंगे? सो, हमारे पास में ये आपके पास में चीज क्या आती है सर, ये तो एक फिक्स्ड एसेट के लिए हो गई। अब बेटा जब फिक्स्ड एसेट के लिए आपको ग्रांट मिल रही है ना इक्विपमेंट के लिए, तो कभी भी आपने वन साइडेड होके आंसर नहीं देना केस स्टडी में। आपको मैंने दो मेथड सिखाई है, आपने दोनों मेथड्स के बारे में बताना है। आपने कभी भी वन साइडेड होके आंसर ऐसे केस में नहीं देना, you always have to take both the options, दोनों ऑप्शंस आप लोगों को बताने हैं, दोनों के दोनों ऑप्शन, ठीक है ना। सो यहाँ पे क्या है, दस लाख रुपए जो मिल रहे हैं वो रिलेटेड टू आपके पास फिक्स एसेट है, जिसके अंदर में दो मेथड्स आपके होते हैं, ठीक है ना। अंडर दी फर्स्ट मेथड, पहले मेथड में क्या करते हो, अंडर दी आपके पास first method, grant is shown as deduction from the gross value of the asset in arriving at the book value, तो कम करके दिखा देंगे। और जो ग्रांट है फिर पीएनएल में कैसे जा रही है, कम डेप्रिसिएशन लगती जा रही है, जो हमने कल क्वेश्चंस में सीखा था, कम डेप्रिसिएशन लगती जाएगी। दूसरा मेथड क्या है हमारे पास में, दूसरा मेथड आपके पास में होता है, अगर वो डेप्रिशिएबल एसेट है तो वो डेफर्ड इनकम के तौर पे पीएल में चला जाएगा सिस्टमेटिक बेसिस पे, मतलब रेशियो ऑफ डेप्रिसिएशन में। 10 लाख जो है may either be deducted from the equipment और treated as deferred income to be recognise in systematic basis. हमें नॉन डेप्रिशिएबल का इसलिए बताने की जरूरत नहीं क्योंकि इक्विपमेंट की बात हुई थी, तो हम दोनों में से कोई भी ऑप्शन ले सकते हैं, या कॉस्ट कम कर दो या डेफर्ड Government Grant के तौर पे दिखा दो, ठीक है ना। बेटा ग्रुप टू की जो प्लेलिस्ट वगैरह है वो आपको मिलेगी Special Classes में। मेरी मेरे Special Classes मैंने लिए हुए थे मार्च और अप्रैल में, जो ग्रुप टू के सेशन थे, जो पिछली बार फ्री वाले थे, इस बार जो चल रहा है पेड बैच चल रहा है, ठीक है बेटा। हाँ जी, क्या ये बात क्लियर हुई हमारी? यस सर, ये बात हमारे पास में क्लियर हो जाती है। ये क्वेश्चन सभी का हो गया, ये क्वेश्चन सभी का हो गया। हाँ जी, देन आते बेटा अगले क्वेश्चन पे, जो कि हमारा अभी का आखिरी क्वेश्चन है और एक अच्छा क्वेश्चन है, डिफरेंट है, थोड़ा सा अटपटा लगेगा आपको देखने में, आप खुद सोचेंगे यार क्या करें। The reason of doing the question is RTP में दिया हुआ है, तो इसलिए करना जरूरी है हमारे को, ठीक है ना। सो क्वेश्चन अपने पास देखते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन क्या है, डी ने बेटा मशीन खरीदी एक अप्रैल अठारह को ट्वेंटी लाख की, यूजफुल लाइफ पांच साल है। कंपनी ने अप्लाई किया एक अप्रैल अठारह को for a subsidy to the tune of eighty percent of the cost. एक अप्रैल अठारह को बीस लाख की आपने मशीन खरीदी है, पांच साल लाइफ है, और आपके पास जो ग्रांट मिलनी है वो मिलनी है कॉस्ट की एटी परसेंट। जो इसका सैंक्शन लेटर आपको मिला बेटा वो हमें रिसीव कब हुआ, नवंबर 2021 में जाके, ऑलमोस्ट तीन साढ़े तीन साल के बाद जाके गवर्नमेंट ने आपको ये सैंक्शन किया, हाँ तुम्हें ग्रांट दे देंगे। सरकारी मुलाजिम है, धीरे धीरे गवर्नमेंट काम करती है, कौन सा आप सोचेंगे आज सोचा तो आज ही आपको ग्रांट दे देगी, आराम से चलते हैं। तो ये क्वेश्चन वो दर्शा रहा है आपको, ठीक है ना। कंपनी का फिक्स एसेट अकाउंट जो आपको दिख रहा है इक्कीस बाईस का, उसका थोड़ा अटपटा सा दिख रहा है।
कहता ओरिजिनली खरीदी थी 20 लाख की। अब हमें तो नहीं पता था गवर्नमेंट ग्रांट सैंक्शन करेगी नहीं करेगी, मैं उसे कैसे मान सकता हूँ? मुझे अगर ये विश्वास होता गवर्नमेंट सैंक्शन कर देगी तो मैं ग्रांट मानता। अब हुआ क्या कि हमारे पास में 20 लाख डिवाइडेड बाय 5 है तो हमारी 4-4 लाख की डेप्रिसिएशन चलती जाएगी, 5 साल लाइफ है। तो उन्होंने क्या किया, 4-4 लाख की डेप्रिसिएशन 3 बार लगा दी, 18 19 19 20 20 21। तो 4-4 लाख की डेप्रिसिएशन 3 बार लगा के 12 लाख की डेप्रिसिएशन दिखा के कितनी वैल्यू आ रही थी उनकी ओपनिंग इस साल की, आपके पास 8 लाख। और इस साल में उन्होंने ग्रांट दे दी, वो करंट ईयर में दी, और करंट ईयर में जब ग्रांट दी तो वो आपने यहाँ पे डाल दी 16 लाख रुपए, क्योंकि 20 लाख का 80% ग्रांट मिलनी है, 20 लाख का 80% आपको ग्रांट मिलनी है। तो आपके अकाउंट का तो बेटा नेगेटिव बैलेंस हो गया। ये कैसे होता है? ये इसलिए हुआ क्योंकि ग्रांट लेट मिली, आप डेप्रिसिएशन नॉर्मल चाल रहे थे, गवर्नमेंट से ग्रांट लेट मिली तो आपका अकाउंट का नेगेटिव बैलेंस हो गया। अब वो ये पूछ रहा है आपसे, अटपटा सा क्वेश्चन है, बिल्कुल अटपटा सा, how should the company deal with this asset in the accounts? क्या वो इसे डेप्रिसिएशन चार्ज कर सकती है या नेगेटिव डेप्रिसिएशन कर सकती है? क्या वो 8 लाख को कैपिटल रिजर्व में लेके जाती है? पता नहीं, उसने अलग अलग से सवाल आपके सामने पेश कर दिए। अब हमें तो ये सोचना हम इसका करेंगे क्या भाई, माता बच्ची क्या होना है यहाँ पे। सर सिंपल सी बात है, देखो हमारे पास में एक चीज यहाँ से छोटी सी क्लियर हो जाती है, ये ग्रांट फिक्स एसेट से रिलेटेड है, और दूसरी चीज यहाँ पे वो मेथड नंबर 1 फॉलो कर रहा है, यहाँ पे वो मेथड नंबर 1 फॉलो कर रहा है, ठीक है ना। प्रॉक्सी सेवन वी टू पॉइंट फाइव बेटा स्पैम ना करिए। और दूसरी चीज मैंने जैसे आपको बोला Special Classes जो मेरी प्रोफाइल में जाके दिख जाएगी, वो मेरा ट्रैकर भी इस लेक्चर के स्टार्टिंग में भी समझाया था, मेरे टेलीग्राम पे मिल जाएगा, वहाँ से जाके कर लीजिए, ठीक है। अब हमारे पास में यहाँ पर में करना क्या है, कहता है फ्रॉम द अबव अकाउंट ये इन्फर करा जा रहा है कि कंपनी फॉलो कर रही है रिडक्शन मेथड को for the accounting. Accordingly out of the 16 lakh रुपए दैट हैज बीन रिसीव्ड, 8 लाख रुपए जो है वो तो मशीनरी में ही चला जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, 8 लाख से कॉस्ट कम कर लो वो मशीनरी में चला जाएगा। जो बचा हुआ 8 लाख है it may be credited to PNL, क्योंकि मैं पीएनएल में लेके जाऊँगा, इसके अलावा मुझे और कोई ऑप्शन नहीं नजर आ रहा। क्यों? क्योंकि आप पिछले सालों में डेप्रिसिएशन ज्यादा डाल चुके हो, कोई गलती नहीं करी, उस साल पता ही नहीं था ग्रांट मिलेगी कि नहीं मिलेगी, तो जो बाकी 8 लाख बचा है उसे क्या ले जाओगे पीएन में। सिंस ऑलरेडी आपके पास में the cost of the asset जो है टू द ट्यून ऑफ 12 लाख डेबिट हो चुका है पीएनएल में in the earlier years by way of depreciation, and 8 lakh उसकी एक पार्शियल रिकवरी होगी, क्योंकि पिछले सालों में डेप्रिसिएशन ज्यादा डाल चुके हो तो अब ऑब्वियसली क्या हो रहा है, आपको एक तरीके से वो रिकवरी हो रही है उसकी, ठीक है ना।
इस साल कोई डेप्रिसिएशन प्रोवाइड नहीं होगी, ना ही अगले साल, वो जीरो हो चुका है एसेट। और डेप्रिशिएबल एसेट में तो बेटा सोचना भी मत, भूल के भी ये मत सोच लेना कि कैपिटल रिजर्व यूज होगा, कैपिटल रिजर्व यूज नहीं होगा। सो आप कैपिटल रिजर्व में लेके नहीं जा सकते हो अमाउंट को, क्योंकि कैपिटल रिजर्व तो नॉन डेप्रिशिएबल वालों के लिए होता था, प्रमोटर कंट्रीब्यूशन के लिए होता था, यहाँ पे थोड़ी ना आ जाएगा, यहाँ पे नहीं आएगा। सो कैपिटल रिजर्व में नहीं जा सकता, तो आइडियली कहाँ जाएगा सर? पीएनएल में जाएगा। कहाँ जाएगा? पीएनएल में जाएगा, ठीक है ना। और आगे से डेप्शन नहीं लगाएंगे। एसेट का बैलेंस हो गया जीरो और आपके पास जो है, यस आयुषी बेटा बिल्कुल होंगे, ठीक है ना। एसेट का बैलेंस हो गया जीरो और जो आठ लाख एक्स्ट्रा है वो चला जाएगा पीएल में। क्या ये बात हमारे पास समझ आई है? गोपाल बेटा आप कोई भी अपने पास कर सकते हैं, एसएम बैच भी देख सकते हैं, फास्टैग भी देख सकते हैं अगर आपने पहले किया हुआ है। बिल्कुल भी नहीं किया तो आपके पास में जो है आप अपने पास एसएम बैच से कर लीजिए। सर एक तरह से तो ये रेवेन्यू ही ट्रीट हुआ, रेवेन्यू तो अल्टीमेटली नहीं हुआ। आपके पास में बेटा जो पैसा मिल रहा है उसकी एंट्री पता है क्या आ रही है? उसकी एंट्री आ रही है bank account debit to fix asset account, क्योंकि फिक्स एसेट में आप उतना ही लेके जा सकते हो ना जितना आपके पास एसेट की वैल्यू दिख रही है बची हुई, और बाकी आपके पास पीएनएल अकाउंट में जा रहा है। क्यों? क्योंकि पिछले सालों में आप ज्यादा डेप्रिसिएशन चार्ज कर चुके हो, ये एंट्री बन रही है, ठीक है ना। ये आपके पास में चीज आ गई और इस एंट्री के डालने से एसेट क्या पहुंच जाएगा? जीरो पे, और बाकी आठ लाख जो एक्स्ट्रा मिला वो पीएल में। क्योंकि पीएल में इसलिए डालने की बात हो रही है क्योंकि पिछले सालों में डेप्रिसिएशन ज्यादा चार्ज हुई, पिछले सालों में डेप्रिसिएशन ज्यादा चार्ज हुई, ठीक है ना। क्योंकि बेटा अगर खुद सोचो पहले साल ही ग्रांट मिल जाती तो अल्टीमेटली बेटा बीस में से अगर सोलह लाख पहले साल ही माइनस हो जाते तो एसेट की वैल्यू तो चार लाख ही रहती ना। अब चार लाख के पे कोई डेप्रिशिएट करते ना आप over the period, over the period चार लाख को करते, पर आपने तो बारह लाख की डेप्रिसिएशन लगा दी, तो आठ लाख एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन लग गई ना पिछले सालों में, तो उसी की तो रिकवरी हो रही है, उसी की तो रिकवरी हो रही है एक तरीके से, समझे बात को? तो इसीलिए बोला गया पीएल में भेज दो, और कोई ऑप्शन लग ही नहीं रहा। कॉमन सेंस लगाई हमने, we only have applied common sense, ठीक है ना। अच्छा जी, ना हमारे पास बेटा यहाँ पर में जो स्टैंडर्ड है ना वो छोटी छोटी एक दो चीजें और बोलता है, ताकि मैं वो भी बता देता हूँ आपको, ताकि ये ना लगे कि कोई पार्ट नहीं हमने डिस्कस किया, ठीक है ना। आ, वो कहता है एक तो बेटा government grant receivable as a compensation for expense और लॉस। वो एक ये स्पेशल ग्रांट के बारे में बात करता है। जनरली हमने बोला फिक्स एसेट है, रेवेन्यू है, प्रमोटर कंट्रीब्यूशन है, नॉन मॉनेटरी, ये एक और आती है। वो कहता है ये एक ऐसी ग्रांट है, आपको पिछले सालों में बिजनेस में बहुत ज्यादा खर्चे हुए, बहुत ज्यादा फाइनेंशियल लॉस हो रहा है, आपको कैश लॉस हो रहा है, तो आपको बिजनेस में पैसे की जरूरत है, इसलिए आप गवर्नमेंट से पैसे मांगने गए हो। सो अब ये जो आपके पास में बेटा ग्रांट जो है आपके पास में, हमारे पास में क्या चीज बोलता है, कहता है गवर्नमेंट ग्रांट जो रिसीवेबल होती है कंपनसेशन फॉर एक्सपेंस और loss incurred in the previous accounting period और for the purpose of giving immediate financial support to the enterprise with no further related cost, वो रिकॉग्नाइज और डिस्क्लोज हो जाएगी पीएनएल में ही उस पीरियड में जिस साल रिसीवेबल है, एज एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। बेटा ये आपके पास में जो है, ये आपके पास में जो ये वो ग्रांट है, ये वो ग्रांट है बेटा जो ग्रांट का मिलना ही अपने आप में एक्स्ट्राऑर्डिनरी है। वैसे ग्रांट का मिलना कभी एक्स्ट्राऑर्डिनरी नहीं होता, ग्रांट का रिफंड होना एक्स्ट्राऑर्डिनरी होता है। ये ग्रांट का मिलना ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी है क्योंकि बहुत रेयर केस में मिल रही है। आप क्या हर रोज बिजनेस में लॉसेज होते हैं? क्या हर रोज आपको कैश की जरूरत पड़ती है, लिक्विडिटी की प्रॉब्लम होती है बिजनेस में? नहीं ना। सो ये बहुत स्पेशल नेचर की ग्रांट है, तो इसका मिलना ही अपने आप में क्या है, बहुत रेयर केस है। तो इसलिए ये वाली ग्रांट जो है आपको इसका मिलना आपके पास में एक्स्ट्राऑर्डिनरी है और ये आपकी पीएनएल में डल जाएगी क्योंकि ये बिजनेस को सपोर्ट करने के लिए, किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए नहीं है। ये आपको सिर्फ मिल रही है क्योंकि आपके पिछले सालों में बहुत सारे लॉसेज हो गए थे, उसके लिए मिल रही है, ठीक है ना। फिर आपके पास में एक छोटी सी चीज, ये स्टैंडर्ड के हिसाब से आपकी क्या डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स है बेटा। ये स्टैंडर्ड के हिसाब से जो डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट्स है वो है, एक आपकी accounting पॉलिसी क्या फॉलो कर रहे हो including the method of presentation, ठीक है ना, और एक nature and extent of government grant जो हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट में इस साल दिखाई, नॉन मॉनेटरी मिलाते हुए जो कंसेशनल रेट में आई या फ्री रेट में आई या फ्री ऑफ कॉस्ट है। मतलब एक accounting पॉलिसी क्या फॉलो कर रहे हो भाई, हम अगर फिक्स एसेट मिल रहा है तो मेथड वन फॉलो कर रहे हैं, मेथड टू फॉलो कर रहे हैं, जो भी है रेवेन्यू में क्या है, ये हमारी पॉलिसी है, वो बताना है। और अगर इस साल कोई ग्रांट मिली तो वो कौन से नेचर की मिली, कितनी मिली और आपने उसकी क्या ट्रीटमेंट करी। सो आपको ये अपनी तरफ से बताना पड़ेगा, ठीक है ना, आपको ये अपनी तरफ से बताना पड़ता है। एग्जाम्स के लिए कौन सा इंपॉर्टेंट है का मतलब क्या है, समझ नहीं आई बात। पूरा स्टैंडर्ड इंपॉर्टेंट है, सारे स्टैंडर्ड्स इंपॉर्टेंट है, जो भी आज तक पेपर के क्वेश्चन आए मैंने तो सारे डाल दिए, मैं कुछ छुपा थोड़ी ना रहा हूँ, ये थोड़ी ना कह रहा हूँ खुद जाके कर लो, सारे पेपर के क्वेश्चन आपके सामने। सो जनवरी 18, मई 21, नवंबर 20, मैंने तो सब डाल दिया बेटा, आरटीपी भी डाल दिया, पेपर भी डाल दिया। अब क्या बच्चे की जान लोगे क्या आप? हाँ, जुलाई 21 का भी डाला हुआ है, और क्या चाहिए आपको? हाँ जी, सो हमारे पास में बेटा आज का जो आपके पास है, ध्यान से सुनेंगे, आज का होमवर्क जो है वो है complete ए एस बारह मैंने अपनी तरफ से आपको सारा करा दिया। जो भी होमवर्क के बचे हुए क्वेश्चन है आपके, जो भी बचे मैंने सारे ही डाले हुए बेटा, टिल टेन तक क्वेश्चन से चार क्वेश्चन आपको कल दे दिए थे और बाकी बचे हुए आप आज कर लेंगे, जिससे आपका ये स्टैंडर्ड आपके पास में कंप्लीट हो जाएगा। ये स्टैंडर्ड आपके पास में अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। अदिति बेटा बिल्कुल जब एसेट क्लोज हो जाएगा तो एसेट क्लोज हो जाएगा, वो जीरो पे ही दिखेगा बैलेंस, वो दिखेगा नहीं, मतलब यानी कि उसका बैलेंस जीरो हो गया, ठीक है ना अदिति बेटा। यस, सो हमारे पास बेटा एक तो आपने ये वाला स्टैंडर्ड अपने पास कंप्लीट कर लेना है। कल हम अपने पास में, कल कल मतलब टुमारो, मतलब कि आपके पास पंद्रह सितंबर को बता दो सबको क्या कि हम अपने पास बेटा स्टैंडर्ड करेंगे ए एस नंबर टू इन्वेंट्री का। आज हमारा ए एस नंबर बारह हो गया आपके पास में जो है। अब हम कल से चालू करेंगे ए एस नंबर टू को। हम धीरे धीरे करके बेटा अपने सारे स्टैंडर्ड्स कंप्लीट करेंगे, बट मेक it sure कि आप अपने पास में जो है जो है आप अपने पास में रेगुलर रहेंगे तो ही फायदा आपको क्लासेस का मिलेगा। आप अगर रेगुलर रहेंगे तो ही आपको क्लासेस का फायदा आपको मिलेगा, अदरवाइज नहीं फायदा होता, ठीक है ना। हाँ जी। <clears throat> सो दैट इज आपके पास very very important for you all कि हमारे पास में जो है आपके पास हम कल अपने पास करेंगे, ठीक है ना। तो ये स्टैंडर्ड होपफुली सभी बच्चों को बहुत ही अच्छे से समझ आया होगा, ठीक है ना। हाँ, सो हमारे पास में अभी क्या करना है, कॉन्सेप्ट सर अच्छे से क्लियर नहीं, एस एम बैच से देखूं, एस एम बैच से देख लो, फिर फास्ट ट्रैक में भी कराया, फास्ट ट्रैक में कवरेज ज्यादा है, एस एम बैच में सिर्फ एस एम है बेटा। ग्रुप टू भी कवर होगा, ग्रुप टू भी कवर होगा, अगली बार कल के सेशन में माथे पे लिख के लाऊंगा, ग्रुप टू भी कराऊंगा, ठीक है ना। हाँ लिख के लाऊंगा मैं, हाँ जब ग्रुप वन खत्म हो जाएगा उसके बाद। चलो अभी हमारे पास बेटा, सो मेरे प्यारे बच्चों आप लोगों को नोट्स के बारे में मैंने स्टार्टिंग में बताया था, दोबारा अपने पास लिख दूंगा आपके पास दोबारा। सो जस्ट uh, आप लोगों को बताने वाली जो बात है, मेक it sure कि आप सभी बच्चों को इस चीज का वैसे पता भी और बताना अनिवार्य है। इट इज परंपरा, प्रतिष्ठा, अनुशासन होता है। जब भी यूट्यूब सेशन होता है तो हमारे लिए परंपरा, प्रतिष्ठा और अनुशासन की बात है। क्या आप लोगों को बेटा Unacademy के platform पे एक बार मैं लेके जा रहा हूँ, you just have to go to the Unacademy platform. आप चार्ट लर्निंग के थ्रू ca intermediate पहुंच जाए या आप अपने पास में ca intermediate को सीधा क्लिक कर दीजिए। Unacademy में बेटा आपको जो ऑप्शन मिलता है वो क्लासेस का मिलता है बेटा, जो है विच इज आप अपनी मर्जी से जिस मर्जी टीचर की जितनी मर्जी बार क्लासेस देख सकते हैं। यहाँ पर Subscription मॉडल होता है, सब्जेक्ट वाइज नहीं होता है। आप लोगों को क्लिक करना है बेटा गेट Subscription को, और वहां पर मैं Unacademy की तरफ से बेटा ऑप्शन आता है हमारे पास में which is iconic plus और लाइट। ये क्या ऑप्शंस होते हैं बेटा? प्लस होता है आपका बेस मॉडल, जिसमें आपको live classes, weekly test, structured courses, unlimited views मिलते हैं। यहाँ पे आपका जिस मर्जी टीचर का जितनी मर्जी बार। आ, जो आइकॉनिक होता है उसमें आपके पास में प्लस वाली सारी फीचर्स होती है, उसके अलावा भी एक्स्ट्रा मिलता है। आप लोगों के पास one to one live mentorship पे कोच असाइन किया जाता है, printed study material, doubt solving, सारे प्लस के बेनिफिट्स। Unacademy लाइट में बेटा कोई भी क्लासेस नहीं होती है, इसके अंदर में सिर्फ और सिर्फ आपके पास क्या रहता है, इसमें सिर्फ और सिर्फ टेस्ट सीरीज होता है। आप जैसे किसी को भी क्लिक करते हैं प्लस आइकॉनिक Unacademy लाइट, आप बच्चों के पास में बेटा ऑप्शंस खुलते हैं Subscription लेने के। यहाँ पर मैं बेटा आप लोगों ने जब भी Subscription लेनी है, आपने, आपके फ्रेंड ने या किसी ने भी, you can always apply my code which is C A Nitin. C A Nitin मेरा कोड है, डियर नीतू टेन मेरा कोड नहीं है, सी ए नितिन मेरा कोड है, जिसको आप अपने पास में यूज कर सकते हैं आपके दोस्त लोग टू गेट द Unacademy पे ऑफर लेने के लिए जो है। नाउ आ, ये ऑफर है ट्वेंटी परसेंट का बेटा, ये ऑफर एप्लीकेबल है सोलह सितंबर तक। प्लस में बेटा ऑप्शन है twenty four months, eighteen months, twelve months, six months, three months. Iconic में ऑप्शन है twenty four, eighteen, twelve and six का, और लाइट में ऑप्शन है ट्वेल्व, सिक्स एंड थ्री का। सो आप अपने पास बेटा यहां पर मैं आ, इस कोड को लगा के ट्वेंटी परसेंट ऑफ ले सकते हो और Unacademy की Subscription ले सकते हैं। साथ के साथ आप सही बच्चे मुझे बेटा Unacademy में फॉलो भी करके रख सकते हैं, आ, जिससे आप बेसिकली आप बच्चों को सारी मेरी Special Classes के बारे में पता चलता रहेगा, ठीक है ना। Full accounting channel both group you will cover, yes I will cover, मैं लिखित में देता हूं, हाँ अब कैसे चाहिए पता नहीं मुझे, हाँ जी। सो, आज के सेशन को बेटा यहीं पर रखते हैं। आप सही बच्चे अपने पास में ध्यान रखेंगे, अपनी अच्छे तरीके से पढ़ाई करते रहेंगे एंड मेक it sure आप अपने पास में इसको कर दीजिए। सर टेलीग्राम में ट्रैकर का लिंक पर क्लिक कर दिया, आपकी वेबसाइट ओपन हो रही है, ट्रैकर शीट नहीं मिल रही। बेटा उस क्लिक वहां पे नो मोर को क्लिक करना है मुन्ना, नो मोर को क्लिक करना है, नो मोर को क्लिक करना है तो उससे अपने पास में पहुंच जाओगे। वहां फ्री वीडियो कंटेंट और नो मोर लिखा हुआ तो है, ठीक है ना। चलो वो कल करके दिखा दूंगा, डोंट वरी। चलिए जी आज के सेशन को यहीं तक रखते बेटा, सही बच्चे अपना ध्यान रखेंगे। So thank you everyone for attending the today's session, ठीक है जी। So take care everyone and bye.